हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? सबसे पहले thank you very much, आपने लाज रख ली मेरी। बहुत सारे बच्चों को कमेंट सेक्शन में मैसेज आया हुआ है, कमेंट किया हुआ है बहुत सारे बच्चों ने इंस्टाग्राम पे, ईमेल पे कि सर एग्जाम बहुत अच्छा गया, जैसा सोचा नहीं था वैसा पेपर गया। एंड क्रेडिट इज योर्स, आपकी ही मेहनत है बच्चों, आप लोगों ने बहुत मेहनत की लास्ट फाइव डेज के अंदर, आप लोगों ने दिन रात पढ़ाई की। देखो मैं हमेशा कहता हूँ यार मेरा काम तो पढ़ाना है, मैं तो पिछले ग्यारह साल से पढ़ा ही रहा हूँ, लेकिन ये जो मेहनत आपने इस साल लास्ट के फाइव डेज में की है उसी की बदौलत है क्लास कि आपका पेपर अच्छा गया है। अगर किसी बच्चे का पेपर अनएक्सपेक्टेड था, थोड़ा सा डिफरेंट था कोई सेट और थोड़ा सा मुश्किल था, तो यार घबराओ मत, अभी आपके पास Accounts है, इसके बाद बीएसटी है, इसके अंदर दबा के मेहनत करो और डेफिनेटली आपका पेपर अच्छा जाएगा। अगर वहां पे चार पांच दस नंबर कम हो गए तो उसे यहां से इंक्रीज करने की कोशिश करो, रेदर देन कि ग्रीफ में चले जाओ, सैड हो जाओ। यार CUET के बेसिस पे कॉलेज में एडमिशन मिलेगा, आपने अपना बेस्ट दिया, खुश रहो। एंड जिन जिन का पेपर अच्छा गया है वो भी और मेहनत करो क्लास, ताकि आगे पेपर अच्छे जाएं, और जिनका भी थोड़ा बहुत चूक रह गया है वो क्लास इस Accounts में उसे कॉम्पनसेट कर लो। सही तरीका ये है कि ये नहीं कि आप उसके चक्कर में अपने आगे पेपर्स खराब कर दो, ठीक है। और आप मेहनत करोगे क्लास तो मेहनत रंग जरूर लाएगी। अकाउंटेंसी में मैंने आपको पूरी की पूरी स्केड्यूल दे दिया है कि कैसे कैसे पूरा का पूरा Accounts हम प्रिपेयर करने वाले हैं इन लास्ट फोर डेज के अंदर। मैं नहीं चाहता था क्लास की शाम को चार बजे आपको काम पे लगा दूं वीडियो में, क्योंकि मैं चाहता था कि थोड़ा बहुत आप रेस्ट लो, लेकिन आप इस वीडियो को अपने अकॉर्डिंगली छह बजे सात जब भी देखना हो उसे देख लेना। और आज हमें तीन चैप्टर अपने खत्म करने हैं रात तक। फंडामेंटल अभी डाल रहा हूँ वीडियो, उसके बाद मैं गुडविल और पीएसआर का एक ही साथ डाल दूंगा और पूरा का पूरा खत्म कर लेना उसको, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं क्लास फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप। हम पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट देखेंगे अच्छे से, देन क्लास एक्सपेक्टेड क्वेश्चन बनाएंगे। इन क्वेश्चन का PDF क्लास मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप, पूरा का पूरा ए टू जेड रिवीजन करते हैं बोर्ड एग्जामिनेशन 24 के लिए, ठीक है। तो अच्छे से एक एक करके क्लास कॉन्सेप्ट समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बेसिक्स के बारे में। फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप है क्या, पार्टनरशिप का बेसिक, पार्टनरशिप का Fundamentals, पार्टनरशिप करने से पहले किन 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 बातों का ध्यान रखना है, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट्स क्या होता है, इन सबको हम लोग सीखेंगे। तो सबसे पहले मीनिंग की बात करें, पार्टनरशिप एक रिलेशनशिप है कुछ लोगों के बीच जो मिलके क्लास क्या करते हैं, पार्टनरशिप चलाते हैं, दे आर कॉल्ड पार्टनर्स, और सारे पार्टनर्स को कलेक्टिवली कहा जाता है फर्म। अगर मैं मिनिमम पार्टनर्स की बात करूं, कम से कम दो होते हैं। रूल की बात करूं, पार्टनरशिप एक्ट 1932 एप्लीकेबल होता है। मैक्सिमम पार्टनर्स कितने होते हैं क्लास 50। कंपनीज एक्ट 2013 रूल नंबर 10 2014 चाहे तो इस 50 को बढ़ाकर 100 कर सकता है, बट फिलहाल मैक्सिमम 50 ही है और ये 100 से ज़्यादा क्लास कंपनीज एक्ट भी नहीं कर सकता, बट प्रेजेंटली 2 और 50 है। अगर मैं पार्टनरशिप के एसेंशियल कंडीशन की बात करूं तो पार्टनरशिप में जितने भी पार्टनर्स होते हैं, सबसे पहली बात उनकी जो लाइबिलिटी है वो अनलिमिटेड है, उन्हें अपने बिजनेस को भी बेचना पड़ेगा। और पार्टनरशिप करने के लिए एसेंशियल कंडीशन है दो या दो से ज़्यादा लोग होने चाहिए। ऑब्वियसली क्लास एक अग्रीमेंट होना चाहिए, चाहे वो रिटर्न हो चाहे वो ओरल हो। हालांकि वैलिडिटी रिटर्न अग्रीमेंट की होती है, उसको बोलते हैं पार्टनरशिप डीड। ना ही डीड बनाना कंपलसरी है, ना ही 1932 एक्ट से रजिस्ट्रेशन कराना कंपलसरी है। बिजनेस एक लॉफुल होना चाहिए, कोई इलीगल बिजनेस नहीं होना चाहिए। ऑब्वियसली क्लास इलीगल बिजनेस तो आप वैसे भी नहीं कर सकते। प्रॉफिट शेयरिंग होना चाहिए, पार्टनर्स आपस में प्रॉफिट को शेयर करें और पार्टनर्स में म्यूचुअल एजेंसी होती है। कहने का मतलब हर एक पार्टनर और फर्म एक दूसरे के प्रिंसिपल और एजेंट है, यानी कि अगर कोई पार्टनर कोई काम कर रहा है तो ये मान लिया जाएगा कि बाकी सभी पार्टनर्स ने उसको ये काम करने के लिए बोला है या फिर उन सबको ये बात पता है, कोई बच नहीं सकता इससे। प्रिंसिपल और एजेंट रिलेशनशिप होता है। बात करें पार्टनरशिप डीड और पार्टनरशिप एक्ट 1932 की, तो पार्टनरशिप डीड कहता है एक रिटन अग्रीमेंट जिसके अंदर सारी की सारी बातें लिखी रहती है, कौन कौन पार्टनर्स है, क्या काम करें, किसको कितनी सैलरी मिलेगी, कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, कितना कमीशन मिलेगा, एवरीथिंग इज रिटन देयर, हर चीज़ लिखा रहता है क्लास, और उसके हिसाब से हम लोग कैलकुलेशन करते हैं। बट अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है तो क्लास पार्टनरशिप एक्ट 1932 अप्लाई होगा। अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है तो किसी को भी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मिलेगा। यहाँ से क्लास एक क्वेश्चन आ सकता है जहाँ पे क्लास लिखा होगा तीन पार्टनर्स है, तीनों के बीच अनबन हो गई, कोई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ज़्यादा मांग रहा है, कोई सैलरी मांग रहा है, कोई कमीशन मांग रहा है, इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। तो ना ही अगर डीड साइलेंट है तो पार्टनर्स को ना ही इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, ना ही सैलरी मिलेगा क्लास, ना ही कोई कमीशन चार्ज होगा, ना ही इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। सिर्फ पार्टनरशिप डीड कहता है अगर डीड साइलेंट है, अगर डीड साइलेंट है तो इंटरेस्ट ऑन लोन, जो पार्टनर ने बिजनेस को लोन दिया है उस लोन पे जो इंटरेस्ट चार्ज होगा वो सिक्स परसेंट पर एनम। सॉरी, यानी कि, अ, कहने का मतलब क्या है कि जो पार्टनर ने बिजनेस को लोन दिया, फर्म को लोन दिया, तो पार्टनर छः परसेंट का interest on capital, interest on loan, sorry interest on capital नहीं, इंटरेस्ट ऑन लोन जो है वो क्लास लेगा, और ये चार्ज है यानी कि फर्म को देना ही पड़ेगा, भले ही बिजनेस घाटे में क्यों ना हो। अगर किसी पार्टनर ने तुम्हें लोन दिया है तो तुम्हें उसका छः परसेंट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना पड़ेगा। Profit interest on loan, sorry interest on loan not capital. Profit sharing ratio क्या होती है क्लास? इक्वल। जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है तीनों पार्टनर्स हैं तो तीनों की इक्वल मानोगे, दो है दो की इक्वल मानोगे, एक तो पार्टनरशिप कर ही नहीं सकता। दूसरी बात, अगर लिखा है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है, सैलरी देना है, तो ये दोगे क्लास किससे? आउट ऑफ प्रॉफिट से। अगर क्वेश्चन कहता है कि पार्टनर्स को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है, सैलरी देना है, तो आपको प्रॉफिट के अंदर से ही निकाल कर देना पड़ेगा, राइट। दूसरी बात, अगर मैं पीएनएल अप्रोप्रिएशन के फॉर्मेट की बात करूं, ये आप सबको अच्छे से पता होगा, ये है क्लास क्रेडिट, ये है डेबिट। यहाँ पे क्लास पार्टनर्स को जो जो चीज़ें देंगे वो सब लिख देंगे, लाइक इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे, सैलरीज देंगे, ठीक है, इन तीनों पार्टनर का ऐड करके यहाँ। ये बहुत बेसिक बेसिक बातें हैं क्लास, हम फाइनल रिवीजन कर रहे हैं तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि एटलीस्ट इतना आपको आता होगा, ठीक है। बट फिर भी ये कंप्लीट रिवीजन है वन शॉट के अंदर। अगर कोई टॉपिक आपको आता है अच्छे से, आप डैम श्योर है मुझे आता है, आप क्लास फास्ट फॉरवर्ड करके भी देख सकते हो, स्पीड भी बढ़ा सकते हो। कमीशन क्लास दोगे जिस पार्टनर को जो भी मिलना चाहिए। इसके अलावा प्रॉफिट का एक हिस्सा हम लोग रिजर्व मेंटेन करेंगे और फिर जो प्रॉफिट बचेगा that is called to divisible profit, ठीक है, two divisible profits transfer to capital accounts of A B C, और जो भी इनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है उस प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बढ़ जाएगा। यहाँ आता है class by profit loss account और ये है क्लास आपका नेट प्रॉफिट। फिर यहाँ पे लिखते हैं लोग बाई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, ये इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है, और यहाँ पे टोटल करके अगर इधर कुछ बैलेंस बचेगा तो इसको हम लोग लिखेंगे बाई डिविजिबल लॉस, ठीक है। ट्रांसफर टू, कोई जल्दीबाजी नहीं, आराम से आप तसल्ली से रिवाइज करो, बिकॉज जो जल्दीबाजी है वो मैं फास्ट फास्ट करा रहा हूँ बस आपको, आपको दिमाग में कुछ और सोचना नहीं है। अच्छे से बस किसी भी तरीके से एक घंटा, सवा घंटा, डेढ़ घंटा जितना भी लगता है ये अच्छे से इसको रिवीजन करना। हर एक क्वेश्चन भी डिस्कस करूंगा, एवरीथिंग कंप्लीट रिवीजन होगा। इसके बाद तुम्हें और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। To divisible profit transfer to capital या करंट अकाउंट, ये लॉस है sorry, current account of A B C. अब मैं यहाँ पे करंट अकाउंट क्यों लिख रहा हूँ क्लास, इसकी बात मैं आपको बताऊंगा। कैपिटल और करंट दोनों हो सकता है, यहाँ भी आ सकता है करंट और कैपिटल। तो ये हो गया class basic basic format. Appropriation account से एक क्वेश्चन पक्का आएगा और उसमें क्लास ये सारी चीज़ें आपको बना के दिखानी पड़ेंगी। एग्जामिनेशन में अपना बेस्ट देना है और अच्छे से जो क्लास ये छुट्टियाँ मिली हैं तुम्हें लगभग छः दिन की, इसको पूरा यूटिलाइज करना है। अब ये आखिरी पेपर है, लास्ट जोर लगा लो और आखिरी पेपर अच्छे से निपटा लो बेटा, बहुत मज़ा आएगा। पेपर खत्म हो जाएगा ना जब एग्जामिनेशन हॉल से बाहर निकलोगे, बहुत मज़ा आएगा। Charge against profit and appropriation of profit. बेटा आपने ये जितनी भी चीज़ें क्लास अप्रोप्रिएशन में डेबिट साइड लिखी है, these all are appropriation of profit. Profit निकल कर आया net profit P and L account से, उस नेट प्रॉफिट में से ये सारी चीज़ें दी हैं। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट होता है। अप्रोप्रिएशन वाला प्रॉफिट जितना भी है ना <clears throat> वो P and L appropriation account में जाएगा, लेकिन चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट जो भी है ये कहाँ जाएगा class, profit and loss account में। चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट वाली जितनी भी चीज़ें हैं वो कहाँ जाएगा class, profit and loss account में। तीन चीज़ें ऐसी होती हैं जो P and L appropriation account में हम लोग नेट प्रॉफिट से माइनस करके दिखाते हैं। वो तीन चीज़ें कौन कौन सी है क्लास जो हम माइनस करके दिखाते हैं? सबसे पहला <clears throat> बाई इंटरेस्ट ऑन लोन। थोड़ा गला खराब है बच्चों, माफ़ करना <clears throat> क्योंकि कंटिन्यू आप देख रहे हो कैसी वीडियोस आ रही हैं, दिन रात मेहनत चल रही है, बस आप मेरा सपोर्ट दे लो क्लास, देखना आपका रिजल्ट कितना अच्छा बनेगा। By P and L appropriation account, by मतलब ये class P and L account net profit है जो क्वेश्चन में दिया रहता है। इंटरेस्ट ऑन लोन जो हम पार्टनर को देंगे वो नेट प्रॉफिट को कम करेगा। अगर ये लॉस होगा ना तो इसको ऐड कर देंगे, ऑब्वियसली प्रॉफिट को कम करेगा तो लॉस को थोड़ी कम करेगा, लॉस को बढ़ाएगा। बाई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ये नेट प्रॉफिट हो गया बाई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। और इसके अलावा तीन चीज़ें माइनस करनी होती है, manager commission by interest on capital, manager commission, और एक चीज़ घटाना होता है class rent paid to a partner. ध्यान रखना ये तीनों एक्सपेंस जो है ये पी एंड एल में आता है। ये तीनों के तीनों एक्सपेंस जो है वो किस में आता है क्लास, प्रॉफिट एंड लॉस में, यानी कि पी एंड एल अकाउंट में, P and L appropriation account में नहीं आता। ये चीज़ें कहाँ पे आती हैं क्लास, तीनों के तीनों ये आता है class profit and loss account के अंदर।
तो ये सारी की सारी चीज़ें आपने कहाँ डालनी है पीएनएल में। इसीलिए हम पीएनएल अकाउंट अलग से नहीं बना रहे, इसको सीधे नेट प्रॉफिट से माइनस कर दे रहे हैं। भूलना मत बेटा, बिजनेस को भले ही लॉस हो जाए, ये तीनों चीज़ें बिजनेस को पे करना ही पड़ेगा। अब आते हैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। बेटा हमेशा ध्यान रखना, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जब भी निकलेगा पार्टनर के ओपनिंग कैपिटल बैलेंस पर ही निकलेगा। आप इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जब भी कैलकुलेट करोगे पार्टनर्स के ओपनिंग कैपिटल बैलेंस पे ही हमेशा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैलकुलेट होगा। If opening capital is not given तो आपको ओपनिंग कैपिटल निकालना पड़ेगा बाय यूजिंग अ फॉर्मूला, और जो फॉर्मूला है वो है क्लोजिंग कैपिटल माइनस करोगे प्रॉफिट्स प्लस करोगे ड्राइंग्स, और कोई अगर एडिशनल कैपिटल है तो वो क्या कर दोगे क्लास आप माइनस कर दोगे, क्योंकि ये पहले जुड़ गया होगा, तुम्हें ओपनिंग निकालना है, तुम्हें इसे घटाना है। ये है क्लास आपके ओपनिंग कैपिटल का फॉर्मूला, राइट। और जब भी आप इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालोगे, यानी कि जब भी आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को कैलकुलेट करना है तो आप वो कैसे निकालोगे, ओपनिंग बैलेंस पे। तो सबसे पहले ऐसे निकालोगे बैलेंस ऑफ ओपनिंग कैपिटल, ठीक है, इनटू जो भी इंटरेस्ट का रेट है वो आप निकाल लोगे, ये आ गया ओपनिंग कैपिटल का इंटरेस्ट, ठीक है। अब अगर आपने साल के बीच में कुछ एडिशनल कैपिटल लगा दिया, आपने साल के बीच में कुछ और पैसे आपने लगा दिए, तो वो जो भी एडिशनल कैपिटल है, मान लो 3 लाख का, 6 लाख का, उस पे भी आप निकालोगे इंटरेस्ट। लेकिन आपने एडिशनल कैपिटल साल के बीच में लगाया होगा, मैं भी अप्रैल में लग, अप्रैल में नहीं, मई में लगाया हो, अगस्त में लगाया हो, सितंबर में लगाया हो, दिसंबर में लगाया हो, जनवरी में, फरवरी में, तो उसका मंथ बाई 12 जरूर कर देना आप। तो ये एडिशनल कैपिटल पे जो इंटरेस्ट है वो इंटरेस्ट हो गया, अगर हुआ तो। नहीं तो 90% केस में तो ओपनिंग कैपिटल निकाल के उस पर 10% 20% जो दिया होता लगा देते हैं। माइनस अगर आपने कुछ कैपिटल को विड्रॉ किया है, withdrawn of capital into rate upon 100, फिर इनटू मंथ बाई 12, ये आप क्या कर देना क्लास यहाँ से माइनस कर देना, और ये जो आएगा इसको हम लोग बोलते हैं क्लास इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो यानी कि ओपनिंग बैलेंस का कैपिटल, साल के बीच में जो पैसा लगाया है additional capital minus withdrawn of capital, आपका पूरी तरीके से क्लास इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकल कर आ जाएगा। अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालने के बहुत सारे अलग अलग केसेस हैं। सबसे पहला ध्यान सुनना बेटा, अगर तुमको डेट ऑफ विड्रॉन गिवन है कि तीस सितंबर को निकाला है या क्लास तीस इकतीस मतलब तीस जुलाई को निकाला है या फिर मान लो इकतीस दिसंबर को निकाला है, ऐसा कोई भी डेट अगर तुम्हारे पास है, या तीस जून को निकाला है, मान लो कोई भी डेट आपके पास है, तो आप उसके हिसाब से निकाल लेना डेट कि भाई कितना ब्याज बनेगा। अगर एक अक्टूबर को निकाला है तो नवंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, छः महीने का इंटरेस्ट लगेगा। मान लो एक जनवरी को निकाला है, जनवरी, फरवरी, मार्च, तीन महीने का इंटरेस्ट लगेगा। But what if interest, if date of withdrawn is not given, if date of withdrawn is not given, अगर क्लास तुमको डेट ऑफ विड्रॉन गिवन नहीं है तो आप क्या करोगे, सिक्स मंथ का इंटरेस्ट निकालोगे।
अगर तुमको डेट ऑफ विड्रॉन गिवन दे रखा है तो आपने क्लास डेट के हिसाब से निकालना है, बट अगर आपको डेट ऑफ विड्रॉन गिवन नहीं है तो आप छः महीने का इंटरेस्ट निकालोगे। लेकिन अगर कोई पार्टनर इक्वल अमाउंट निकालता है एवरी मंथ, अगर पार्टनर इक्वल अमाउंट निकालता है एवरी मंथ ट्वेल्व मंथ्स तक, बारह महीने तक, तो आप अगर वो हर महीने की बिगनिंग में पैसा निकालता है तो आप टाइम फैक्टर लगाओगे सिक्स पॉइंट फाइव बाई ट्वेल्व। हर महीने की मिडिल में पैसे निकालेगा तो सिक्स बाई ट्वेल्व, हर महीने के एंड में पैसे निकालेगा तो फाइव पॉइंट फाइव बाई ट्वेल्व। अगर कोई partner equal amount in every month till twelve months निकालता है तो हर महीने की बिगिनिंग में निकालेगा तो six point five by twelve, middle में निकालेगा तो सिक्स बाई ट्वेल्व, एंड में निकालेगा तो फाइव पॉइंट फाइव बाई ट्वेल्व। और हर महीने पैसे निकाल रहा है तो इस सिचुएशन में आप मल्टीप्लाई किससे करोगे, ट्वेल्व से, क्योंकि अगर हर महीने पाँच पाँच हज़ार रुपये निकालेगा तो पूरे साल का बंदा बन जाता है बारह पंचे साठ, तो मल्टीप्लाई बाई ट्वेल्व करोगे। लेकिन अगर यही केसेस में एवरी मंथ की जगह वो एवरी क्वार्टर पैसे निकाल ले, एवरी मंथ की जगह एवरी क्वार्टर, साल में चार क्वार्टर होते हैं, ठीक है, फिर वो चार बार पैसे निकालेगा एवरी क्वार्टर। तो हर क्वार्टर के बिगिनिंग में अगर पैसे निकालता है, अगर हर क्वार्टर के बिगिनिंग में पैसे निकालेगा तो सेवन पॉइंट फाइव बाई ट्वेल्व, हर क्वार्टर के मिडिल में सिक्स बाई ट्वेल्व, हर क्वार्टर के एंड में फोर पॉइंट फाइव बाई ट्वेल्व। तो अगर कोई partner equal amount in every quarter निकालता है तो बिगिनिंग में सेवन पॉइंट फाइव बाई ट्वेल्व, मिडिल में सिक्स बाई ट्वेल्व और एंड में फोर पॉइंट फाइव बाई ट्वेल्व। इस तरीके से आप निकाल सकते हो आराम से क्या, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। अच्छा, अगर वो हर क्वार्टर की जगह हर हाफ ईयर में पैसे निकालेगा, हर हाफ ईयर मतलब फिर तो साल में वो दो ही बार पैसे निकाल पाएगा, साल में दो ही बार, एवरी हाफ ईयर, साल में दो बार। तो बिगिनिंग में निकालता है तो नाइन बाई ट्वेल्व, मिडिल में सिक्स बाई ट्वेल्व, एंड में थ्री बाई ट्वेल्व। इस तरीके से आप इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को कैलकुलेट कर सकते हो अलग अलग डेट के बेसिस पर, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, अगर को, अगर मान लो कोई भी पार्टनर ऐसा पैसे निकालता है, अनइक्वल अमाउंट निकालता है, उसे नहीं पता कि कभी जनवरी में, कभी मार्च में, कभी नहीं निकाला किसी महीने, कभी पचास हज़ार, कभी साठ हज़ार, तो एक मेथड होता है प्रोडक्ट मेथड, उस मेथड से इंटरेस्ट निकालेंगे। लेकिन ये जो भी मैंने बताया तो यहाँ पे हर हाफ ईयर में पैसे निकालेगा, यानी दो बार पक्का निकालेगा, हर मंथ निकाल रहा है तो बारह महीने तक निकालेगा। लाइक अगर कभी क्वेश्चन ऐसा हो जाए कि छः महीने तक ही निकाल के छोड़ दे, तीन महीने तक ही निकाल के छोड़ दे, तो क्या होगा, मेरी बात ध्यान समझना। अगर मान लो सिर्फ पार्टनर ने छः महीने तक पैसा निकाला, सिर्फ छः महीने, उसके बाद छोड़ दिया, सिर्फ छः महीने, शुरू के छः महीने निकाला फिर उसके बाद छोड़ दिया, तो हर छः महीने की अगर वो बिगिनिंग में निकालता है तो जो टाइम फैक्टर लगता है वो लगता है थ्री पॉइंट फाइव बाई ट्वेल्व। हर छः महीने की अगर मिडल में, हर महीने की मिडल में निकालेगा, हर हर महीने की बिगिनिंग में मतलब एक अप्रैल, फिर एक मई, फिर एक जून, फिर एक जुलाई, फिर एक अगस्त, फिर एक सितंबर, बस छः महीने तक निकाल रहा है, तो वो नहीं लगेगा जो पहले बताया था, बिकॉज वो तब था जब बारह महीने तक पैसे निकालेगा, यहाँ सिर्फ छः महीने पैसे निकाला है, तो three point five by twelve, middle का कितना आएगा थ्री बाई ट्वेल्व, और एंड का कितना क्लास आएगा टू पॉइंट फाइव बाई ट्वेल्व। ये आपको लगाना है जब पार्टनर सिर्फ छः महीने तक निकालता है, उसके बाद निकालना छोड़ देता है, तब आपको ये टाइम फैक्टर लगाना है, ठीक है। तो टाइम फैक्टर का फॉर्मूला क्या होता है, टाइम फैक्टर का जो फॉर्मूला है वो है time left, time left after first drawing, जब आपने पहली बार पैसा निकाला तब, plus time left after last drawing divide by two. तो जब आपने पहली बार पैसा निकाला प्लस आपने जब आखिरी बार पैसा निकाला डिवाइड बाई टू, तो इसको बोलते हैं class time left after first drawing plus time left after last drawing divide by two, ये आपका टाइम फैक्टर निकल के आएगा। अच्छा एक बात और, किसी बच्चों को लग रहा है कि उसने सर बहुत फास्ट करा रहे हैं, तो बेटा आपका ये पूरा रिवीजन है, छः दिन में तीन किताब करनी है, एक दिन में दो किताब करनी है, इसका मतलब यही हुआ। फिर सैंपल पेपर बनाना है, हमें मॉक टेस्ट जो SPCC ऐप पे तीन मॉक टेस्ट अवेलेबल हैं विद वीडियो सॉल्यूशन, वो पूरा का पूरा बनाना है, सारी थियोरी करनी है, हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने हैं और रिवैल्यूएशन के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स करने हैं, और बहुत सारी छोटी मोटी चीज़ें हैं और जो हमें करनी है। आप सोचो क्लास ये सब कैसे हो पाएगा अगर मैं ऐसे पढ़ाऊँ आपको जैसे आप नए एक ट्वेल्थ में आए हो बच्चे, वो संभव नहीं है। तो इसीलिए <clears throat> मुझे बहुत दर्द होता है गले में, बहुत फास्ट फास्ट कराता हूँ तो गला सूख जाता है, गले में दर्द होता है, छाले निकल आते हैं गले के अंदर, लैरेंजाइटिस को बोलते हैं, बहुत बार मुझे हो चुका है। फिर भी मैं करा रहा हूँ क्लास, मेरे को सख्त मना है क्योंकि मैं चाहता हूँ तुम्हारा पूरा का पूरा रिवीजन अच्छे से करा दूँ। मैंने दो दो बार करा रखा है, मैं कई बार वन शॉट पहले भी करा चुका हूँ, आपको पहले ही पूरा सिलेबस कराया है, लेकिन इस टाइम पे मैं यही सोच के आपको रिवीजन करा रहा हूँ कि बच्चे ने एक बार एटलीस्ट पढ़ रखा होगा सिलेबस, उसी हिसाब से। तो प्लीज़ थोड़ा सा कोप अप करो, डोंट माइंड क्लास, मैं आपके भले के लिए कर रहा हूँ जो भी कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, टाइम दे रहा हूँ, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहो, सब अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं समझ आ रहा आपको टॉपिक तो कमेंट में कर देना मेंशन, मैं बता दूंगा आपको, ठीक है। ये टाइम फैक्टर फॉर्मूला है, ये तब लगाते हैं जब कुछ छः महीने बाद छोड़ दे निकालना, आठ महीने बाद निकालना छोड़ दे। अगर तुम ये टाइम फैक्टर भूल जाते हो सारे के सारे, है ना, सारे के सारे भूल जाते हो, six point five, seven point five, nine point five, तो आप मेन नाइन, सॉरी नाइन, तो आप मेन क्लास क्या कर सकते हो, मेन फॉर्मूला क्लास आप यही लगा सकते हो, time left after first drawing plus time left after last drawing divide by two. तो आप याद करने का तरीका है, हर महीने विड्रॉ करेगा तो सिक्स पॉइंट फाइव, सिक्स और फाइव पॉइंट फाइव, हर क्वार्टर विड्रॉ करेगा तो क्या लगेगा सेवन पॉइंट फाइव, सिक्स और फोर पॉइंट फाइव, हर हाफ ईयर विड्रॉ करेगा नाइन, सिक्स और थ्री, लेकिन ये बारह महीने तक विड्रॉ करेगा अमाउंट, ठीक है। और ये जब आप छः महीने तक ही विड्रॉ करते हो फिर छोड़ देते हो निकालना, ठीक है। अब ये तो मैंने बना दिया है, देखो आप लोगों के लिए, आप इसे याद कर लो या इस तरीके से निकाल लो। अगर वो तीन महीने बाद निकालना छोड़ दे तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये एक दो तीन, यहाँ पैसा निकाला हर महीने की बिगिनिंग में तो एक दो तीन, फिर तीन महीने बचा। हर महीने के एंड, अगर लास्ट बार यहाँ पैसे निकालेगा तो एक महीने बचा, डिवाइड बाई टू, तो ये आएगा टू बाई ट्वेल्व। हर महीने की बिगिनिंग में निकाल रहा है पैसा, हर महीने की बिगिनिंग में पैसा निकाला है, सिर्फ तीन महीने तक निकाल रहा है, तो बिगिनिंग का क्लास आया क्या टू बाई ट्वेल्व। इसी तरीके से मिडिल का निकाल लोगे, इसी तरीके से एंड का निकाल लोगे, तो ये आपको खुद निकालना पड़ेगा। बट जनरली जितना मैंने बताया ना उससे बाहर आएगा भी नहीं, वो बहुत एक्सेप्शन है। लेकिन अगर वो अलग अलग अमाउंट, कभी दस हज़ार, कभी पाँच हज़ार, कभी छः, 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 छः हज़ार, कभी एक एक दो दो महीने तक निकाला ही नहीं पैसा, अगर इस तरीके से विड्रॉ करता है तो क्लास आपको, अ, प्रोडक्ट मेथड लगाना पड़ेगा। इसमें क्लास आपको लगाना पड़ेगा formula total product into rate upon hundred, जो भी रेट दिया होगा, रेट नहीं दिया तो फिर तो निकाल ही नहीं सकते आप, ठीक है, अपॉन सिक्स बाई ट्वेल्व।
Sorry sorry one by twelve. यहाँ पे क्लास जो टाइम फैक्टर आएगा वो आएगा वन बाई ट्वेल्व। आपको एक महीने का निकालना on an average. Total product किसका क्लास प्रोडक्ट होता है? एक अमाउंट का, एक मंथ का। एक अमाउंट का कॉलम आता है, एक मंथ का कॉलम आता है, अगर आपको पता हो। सबसे पहले डेट लिखेंगे, ठीक है, फिर लिखेंगे अमाउंट, फिर क्लास आएगा मंथ। तो जो भी डेट है उसके बाद इकतीस मार्च तक कितने महीने बचते हैं, फिर जो डेट मंथ आया है और जो प्रोडक्ट जो अमाउंट है ना उसको मल्टीप्लाई करके प्रोडक्ट आएगा, उसी का कॉलम है ये क्लास टोटल प्रोडक्ट, ठीक है। Amount, amount into month, total product आएगा। प्रोडक्ट की टोटलिंग करो, रेट दिया रहता है वन बाई ट्वेल्व। ये क्लास आपका इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का हो गया। अब एक क्वेश्चन है, इसको देखते हैं करके, बहुत ध्यान समझना, ठीक है। ए बी पार्टनर्स है, इनकी प्रॉफिट शेयर रेशियो इक्वली है। ए ने विड्रॉ किया चार हज़ार बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ। कितने रुपए निकाले इसने? चार हज़ार beginning of every month for six month, छः महीने तक निकाले इसने। तो टोटल ड्राइंग कितना हो गया? चौबीस हज़ार। और छः महीने तक निकाल के छोड़ दिया है ना। इंटरेस्ट ड्राइंग कितना है क्लास? पाँच परसेंट। अगर छः महीने तक निकाल कर छोड़ दिया और छः महीने हर महीने की बिगिनिंग में निकाल रहा है, टाइम फैक्टर है three point five by twelve, तो आएगा three point five by twelve. तो ये आया क्लास कितना? छः चौके चौबीस हज़ार into five upon hundred into three point five by twelve, ठीक है। दो जीरो से काट दो, दो जीरो, ये आया बारह दूनी चौबीस, बीस पच्चीस सौ इंटू पैंतीस, सौ इंटू थ्री पॉइंट फाइव, कितना क्लास आ गया? तीन सौ पचास। ये हो गया क्लास आपका इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की कैलकुलेशन। आई क्लास बात समझ। Next, calculate the amount of Shiv quarterly drawing for the year end 31st March 2022 when partnership deed allow interest on drawing 12% per annum। ध्यान समझना, calculate the amount of Shiv quarterly drawing. आपको क्वार्टरली ड्राइंग पूछ रहा है, मान लो एक्स अमाउंट निकालता है इंटू चार, क्वार्टरली ड्राइंग हो गया क्योंकि साल में चार बार निकालेगा। सिर्फ क्वार्टरली ड्राइंग और इंटरेस्ट है बारह परसेंट, इंटरेस्ट लगा दो बारह परसेंट और इनटू टाइम फैक्टर क्या लगेगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नौ सौ है, आईओडी आपने निकाल रखा है नौ सौ। He withdraw fix amount at the end of each quarter, her quarter के एंड में पैसे निकालता है, तो टाइम फैक्टर आएगा फोर पॉइंट फाइव बाई ट्वेल्व। इस तरीके से हर क्वार्टर के एंड में पैसे निकालता है। तो ये बारह से बारह कैंसिल करो, ठीक है। आ, तो ये सौ डिवाइड में इधर आएगा मल्टीप्लाई में हो जाएगा नौ सौ इंटू सौ, और ये जो ये मल्टीप्लाई में इधर आएगा डिवाइड में, ये भी फोर पॉइंट फाइव है, इधर आएगा डिवाइड में, पॉइंट हटा के जीरो लगा दो। अब हज़ार इंटू नौ सौ, देखो क्लास सॉल्व करें कितना आ रहा है, हज़ार इंटू नौ सौ, हज़ार इंटू नौ सौ, तो दो जीरो बढ़ जाएगा, मतलब तो ये आएगा class नौ lakh divide by forty five divide by four, पाँच हज़ार। यानी कि हर क्वार्टर में ये जो पैसे निकाल रहा है कितने निकाल रहा है क्लास, पाँच हज़ार। समझ गए। सैलरी और कमीशन की बात करते हैं क्लास। पार्टनर को जो सैलरी और पार्टनर को जो कमीशन मिलता है, सबसे पहली बात, कभी भी सैलरी अगर किसी का लिखा हो पर मंथ तो मल्टीप्लाई बाई ट्वेल्व कर देना, क्योंकि क्लास हमें साल भर की सैलरी चाहिए। लिखा है ईयरली सैलरी, फिर ईयरली सैलरी फिर कोई दिक्कत ही नहीं है, पर एनम फिर कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि because P and L appropriation account, हम लोग साल में एक बार बनाते हैं, इसीलिए क्लास उसके अंदर जो भी चीज़ें आती हैं क्लास वो पूरे साल की आती हैं, राइट। तो हमें अगर सैलरी पर मंथ की दे रखी है तो हम 12 से मल्टीप्लाई करेंगे ताकि पर एनम की निकल आए। कमीशन की बात करें, कमीशन के दो केसेस हैं। अगर क्वेश्चन बोलता है प्रॉफिट का बिफोर, तो बिफोर में करोगे रेट अपॉन 100 और आफ्टर में करोगे क्लास नेट प्रॉफिट का rate upon 100 plus rate. Before में करते हैं रेट अपॉन 100 और आफ्टर में करेंगे rate upon 100 plus rate, ठीक है। तो आफ्टर कमीशन लिखा होगा तो rate upon 100 plus rate, before commission लिखा होगा रेट अपॉन 100। कुछ नहीं लिखा, सीधा लिखा है कमीशन, परसेंटेज दे रखा है आपको, बिफोर आफ्टर कुछ नहीं लिखा है तो सीधा रेट अपॉन 100। तो आफ्टर लिखा होगा तभी rate upon 100 plus rate करोगे, पाँच अपॉन एक सौ पाँच, आठ अपॉन एक सौ आठ, दस अपॉन एक सौ दस, इस तरीके से, ठीक है। अब पार्टनर्स आपने पेन अप्रोप्रिएशन अकाउंट बना लिया अच्छे से, जब आपने पेन अप्रोप्रिएशन अकाउंट बना लिया उसी तरीके से ही कैपिटल अकाउंट बनता है। मैं आपको फटाफट बता देता हूँ, अप्रोप्रिएशन में जो जो चीजें डेबिट लिखी है उसे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट करोगे। अगर मैं तुमको थोड़ा सा बना के दिखाऊं तो ये है क्लास आपका पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। बहुत कम चांस है आने का, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें बता रहा हूँ क्लास, क्योंकि हमारा काम है तुम्हें पूरा सिखाना, तो मैं तुम्हें वही सिखा रहा हूँ। ये है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का फॉर्मेट। ये है क्रेडिट, एबीसी पार्टनर है, एबीसी पार्टनर है, ये है डेबिट, ठीक है। सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस लिखोगे तो आप लिखोगे बाई बैलेंस बीडी, ये ओपनिंग बैलेंस हो गया, ठीक है। फिर अगर कुछ पार्टनर ने अपने पर्सनल यूज़ के लिए पैसा विड्रॉ किया है, ड्राइंग से ड्राइंग्स हो गया, ये हो गया ओपनिंग कैपिटल, ये हो गया ड्राइंग्स। अगर आपने कुछ पैसा और लगाया है बीच में, ठीक है, तो एडिशनल कैपिटल, तो आप यहाँ लिख दोगे बाई बैंक एडिशनल कैपिटल, अगर आपने कुछ और पैसा लगा दिया है। अगर कुछ विड्रॉ कर लिया है तो to bank withdrawn of capital, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो गया, जो जो अप्रोप्रिएशन में डेबिट आता है वो सब आप यहाँ पे क्रेडिट लिखोगे। लाइक इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लिख दिया आपने, सैलरी लिख दिया आपने, ठीक है, कमीशन लिख दिया आपने, interest on capital, salary, commission, divisible profit आपने वो भी लिख दिया, बाई डिविजिबल प्रॉफिट्स आपने वो भी लिख दिया, ठीक है, बाई डिविजिबल प्रॉफिट्स। अब आप इसको ऐड करोगे, ये सब चीज़ घटाओगे। अगर मान लो कभी लॉस हो जाता है तो आप यहाँ लिखोगे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, यहाँ लिखोगे टू डिविजिबल लॉस, एक ही बात है, प्रॉफिट या लॉस को एक ही चीज़ होगा। रिजर्व नहीं आता इसके अंदर, रिजर्व अप्रोप्रिएशन में नहीं, अप्रोप्रिएशन में आता है, कैपिटल अकाउंट में नहीं आता रिजर्व, ध्यान रखना। अब जो यहाँ बैलेंस बचेगा ये क्लोजिंग बैलेंस है, टू बैलेंस सीडी, और मान लो ये साइड बड़ी है तो इधर बैलेंस बच जाएगा बाई बैलेंस सीडी, ठीक है। तो ये है आप लोगों का क्या, पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट, ठीक है। ये हो गया आपका पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट। तो जो जो अप्रोप्रिएशन डेबिट उनको क्रेडिट, जो अप्रोप्रिएशन में क्रेडिट उनको डेबिट। फालतू क्या है, अलग क्या है, एक तो ड्राइंग अलग है, ओपनिंग कैपिटल अलग है, इंटरेस्ट कैपिटल सॉरी और एडिशन कैपिटल अलग है और विड्रॉन ऑफ कैपिटल अलग है, यानी कि opening capital, addition capital, drawings, withdrawn of capital ये अलग है। बाकी सारा चीज़ आपने क्रॉस ट्रांसफर कर दिया। जो अप्रोप्रिएशन में डेबिट यहाँ क्रेडिट, जो अप्रोप्रिएशन में क्रेडिट यहाँ डेबिट, बस इतना ही ध्यान रखना है। अगर आता भी है आप आराम से कर लोगे, ठीक है। अब यहाँ पे समझना, अगर यहीं पे मैं पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट काट के करंट अकाउंट कर दूं, पार्टनर्स का करंट अकाउंट, तो ये फॉर्मेट बिल्कुल सेम रहेगा। अंतर सिर्फ ये रहेगा एडिशनल कैपिटल और जो विड्रॉन ऑफ कैपिटल है ना वो नहीं आएगा, और ये ओपनिंग बैलेंस तो आएगा लेकिन ये ओपनिंग बैलेंस कैपिटल अकाउंट का नहीं होगा, ये किसका होगा, करंट अकाउंट का बैलेंस। ये जो ओपनिंग बैलेंस तुमको दिखेगा ये किसका बैलेंस दिखेगा, करंट अकाउंट का बैलेंस दिखेगा, ना कि कैपिटल अकाउंट का बैलेंस। ये है सारा का सारा खेल। करंट अकाउंट भी सेम है, कैपिटल अकाउंट भी सेम है, लेकिन करंट अकाउंट में बेसिकली क्या होता है, ओपनिंग बैलेंस करंट अकाउंट का आता है, एडिशनल कैपिटल और विड्रॉन कैपिटल नहीं आता। क्यों नहीं आता सर एडिशनल कैपिटल और विड्रॉन ऑफ कैपिटल? क्योंकि उसके लिए एक और अकाउंट बनाया जाता है, इसको बोलते हैं कैपिटल अकाउंट। और ये जो कैपिटल अकाउंट है, देखो दो मेथड होते हैं, फिक्स्ड और फ्लक्चुएटिंग। ध्यान सुनना, कितने मेथड होते हैं, दो, फिक्स्ड और फ्लक्चुएटिंग। सर किस चीज़ के मेथड? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को बनाने के दो मेथड होते हैं, एक होता है फिक्स्ड मेथड, एक होता है फ्लक्चुएटिंग मेथड। फिक्स मेथड के अंदर दो अकाउंट बनाए जाते हैं, करंट और कैपिटल। फिक्स मेथड के अंदर दो अकाउंट बनाए जाते हैं, करंट और कैपिटल। फ्लक्चुएटिंग मेथड के अंदर एक ही अकाउंट बनाया जाता है, पार्टनर्स कैपिटल। तो अभी आपने जो अकाउंट बनाया था ना क्लास, अभी आपने जो अकाउंट बनाया था वो फ्लक्चुएटिंग मेथड का था। अभी आपने जो अकाउंट बनाया था वो किसका था, फ्लक्चुएटिंग मेथड का। अब जो आप अकाउंट बना रहे हो किसका क्लास बना रहे हो, फिक्स मेथड का। फ्लक्चुएटिंग में तो सिर्फ कैपिटल अकाउंट बनता है, जो भी तुमको बना के दिखाया येलो कलर में। अब फिक्स मेथड में करंट अकाउंट कैपिटल अकाउंट दोनों बनता है फिक्स मेथड में। तो फिक्स मेथड में जो करंट अकाउंट आप बनाते हो, फिक्स मेथड में आप जो करंट अकाउंट बनाते हो वो बिल्कुल ऐसा बनेगा, बस इसमें addition capital withdrawn of capital नहीं आएगा और ओपनिंग बैलेंस किसका आएगा, करंट अकाउंट का, और कुछ कुछ भी चेंज नहीं है। लेकिन जो कैपिटल अकाउंट बनाते हो फिक्स मेथड में, उसमें कुछ नहीं, ये बीडी आता है वही सीडी, खत्म। यानी कि फिक्स मेथड में यहीं पे सीडी आएगा हमेशा। तो फिक्स मेथड के कैपिटल अकाउंट में सीडी हमेशा यहीं आएगा। In fix capital account method partners capital always have credit balance, हमेशा इसे क्रेडिट बैलेंस बोलते हैं, ठीक है। इधर साइड बड़ा है इसीलिए बैलेंस यहाँ आ रहा है, इसलिए इसको क्रेडिट बैलेंस बोलते हैं। तो फिक्स मेथड में हमेशा बैलेंस यहाँ बचेगा और कुछ नहीं। और एडिशन कैपिटल अगर किसी ने डाला है तो बाई बैंक, साल के बीच में कुछ और पैसा लगा दिया, और विड्रॉ किया है तो टू बैंक, ये विड्रॉ ऑफ कैपिटल है और ये एडिशनल कैपिटल। तो ये है class method of partners capital account. Partners capital account का मेथड आपको इस तरीके से बनाना होता है। दो मेथड है, फिक्स्ड और फ्लक्चुएटिंग, जैसा कि मैंने आपको बता दिया फॉर्मेट में। तो जो फिक्स कैपिटल अकाउंट मेथड है, यहाँ पे पार्टनर्स का जो कैपिटल बैलेंस है वो फिक्स रहता है, और फ्लक्चुएटिंग फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट मेथड यानी कि यहाँ पे पार्टनर्स का जो कैपिटल बैलेंस है वो फिक्स नहीं है, फ्लक्चुएटिंग है। यहाँ पे दो अकाउंट बनाते हैं फिक्स में, सबसे पहला पार्टनर्स का करंट अकाउंट और दूसरा बनाते हैं क्लास पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट। और जो फ्लक्चुएटिंग मेथड है, फ्लक्चुएटिंग मेथड, इसके अंदर हम लोग सिर्फ बनाते हैं पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट। तो फिक्स मेथड में करंट कैपिटल दोनों बनाते हैं और फ्लक्चुएटिंग मेथड में कैपिटल अकाउंट बनाते हैं। इस कैपिटल अकाउंट का बैलेंस क्या-क्या हो सकता है क्लास फ्लक्चुएटिंग में? क्रेडिट भी हो सकता है, डेबिट भी और नील बैलेंस भी, जीरो तो सबका ही हो सकता है। तो ये जो फ्लक्चुएटिंग मेथड का कैपिटल अकाउंट है ये सेम फिक्स मेथड के करंट अकाउंट जैसा है जो मैंने फॉर्मेट में बताया, बस इसके अंदर एडिशनल कैपिटल और विड्रॉ ऑफ कैपिटल नहीं आता क्योंकि वो कैपिटल अकाउंट के अंदर आता है। तो इसका भी डेबिट बैलेंस हो सकता है, क्रेडिट बैलेंस हो सकता है, नील बैलेंस हो सकता है, लेकिन ये जो कैपिटल अकाउंट है इसका हमेशा और हमेशा क्रेडिट बैलेंस ही होगा या नील बैलेंस होगा, बट कभी भी इसका डेबिट बैलेंस नहीं हो सकता। और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस बन जाते हैं बहुत ज़्यादा। तो ये हो गया क्लास पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट मेथड। अब एक क्वेश्चन और करते हैं क्लास यहाँ पे। अमित, विनीता और चारू तीन पार्टनर्स है। 1 अप्रैल 2021 को उनकी कैपिटल है 1 लाख, 2 लाख और 3 lakh. It was decided that they would receive interest on capital 5%। Amita would get a salary 10,000 per month, तो 12 से मल्टीप्लाई करोगे साल का बन जाएगा 1,20,000। Vinita would receive commission 5% of net profit after deduction of commission. इन्होंने ये नहीं बोला after deduction of all expense, तो तुम्हें कुछ नहीं करना, net profit after deduction of commission यानी कि नेट प्रॉफिट का पाँच अपॉन एक सौ पाँच करना है। 10% of the net profit transfer to general reserve. किसका 10% है क्लास? नेट प्रॉफिट का। Before the above, uh, before the above items were taken into the account, profit for year ended, जो साल भर का प्रॉफिट है वो 5 लाख का है। Prepare profit loss account and the capital account of partners. हालांकि बहुत कम चांस है कैपिटल अकाउंट पूछा जाए, बट आपको पूछा गया है तो अप्रोप्रिएशन और कैपिटल अकाउंट फटाफट बना लेते हैं। आओ मेरे साथ साथ बना लो, पी एंड एल अप्रोप्रिएशन अकाउंट और partners capital account, appropriation account, capital account. Please आप बना लो क्योंकि ये ना एक साथ ही प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी, तो ज़्यादा बेहतर है कि एक ही बार में आपने प्रैक्टिस कर लिया और ख़त्म। अप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाएंगे तभी हम कैपिटल अकाउंट बना पाएंगे, बट फॉर्मेट बना लेते हैं। ये पर्टिकुलर अमाउंट जरूर लिख देना। एग्जामिनेशन में प्रेजेंटेशन बहुत अच्छे से करना, सारी फॉर्मेटिंग वगैरह सब अच्छे से बनाना। ये हो गया डेबिट, ये है पर्टिकुलर्स और ये है profit and loss, profit and loss appropriation account, profit and loss appropriation account. अब हम बनाएंगे पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट।
अमित, अनीता, विनीता और चारू तीन पार्टनर्स हैं। तो आप देखो कैपिटल अकाउंट कैसे बनाना है। तीन पार्टनर्स हैं, एक दो तीन पार्टनर्स, एक दो तीन, कुल मिला के ए बी सी। एग्जामिनेशन में प्लीज पूरा ही लिखना, partners capital account debit particulars A B C, ठीक है। अब आते हैं अप्रोप्रिएशन अकाउंट, सबसे पहले बनाते हैं। क्या क्या लिखा हुआ है, नेट प्रॉफिट है पाँच लाख का और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है कितना, पाँच परसेंट। नेट प्रॉफिट पाँच लाख का है, लिखो by profit and loss account. Net profit है पाँच lakh to interest on capital, Anita Vinita Charu पाँच परसेंट है, एक लाख का पाँच परसेंट पाँच लाख, दो लाख का पाँच परसेंट दस, तीन लाख का पाँच परसेंट पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस, बीस दस तीस, तो ये हो गया थर्टी थाउजेंड, ठीक है। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आ गया पाँच हज़ार, दस हज़ार और पंद्रह हज़ार, टोटल इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आ गया थर्टी थाउजेंड। और प्रॉफिट लॉस अकाउंट का जो बैलेंस दिख रहा है आपको दिख रहा है कितने का, पाँच लाख का। इसके अलावा विनीता को सैलरी मिलती है एक लाख बीस हज़ार रुपये, टू सैलरीज, टू सैलरीज विनीता एक लाख बीस हज़ार रुपये, टू कमीशन चारू, तो जो चारू को कमीशन मिलता है ten percent net profit transfer to general reserve है, और चारू को जो कमीशन मिलेगा पाँच percent after deduction of commission, तो चारू को मिलेगा नेट प्रॉफिट है पाँच लाख का पाँच अपॉन एक सौ पाँच, और जो रिजर्व में जाएगा वो नेट प्रॉफिट का दस परसेंट है, तो नेट प्रॉफिट है पाँच लाख, दस परसेंट आएगा पचास हज़ार। अब कमीशन निकाल लेते हैं और क्वेश्चन को करते हैं खत्म। आईओडी इस क्वेश्चन में है नहीं, होता तो हम लोग कैलकुलेट कर लेते। तो ये आएगा क्लास पाँच लाख का पाँच अपॉन एक सौ पाँच which is two three eight one zero. तो टोटल कर लेते हैं, पाँच लाख माइनस पचास हज़ार, two three eight one zero minus एक बीस और माइनस तीस, टू सेवन, ये आएगा पाँच लाख, ये आएगा पाँच लाख, two seven six one nine zero. किस नाम से क्लास आएगा ये, to divisible profits transfer to capital account of ए बी सी, तो 276190 है। और इस क्वेश्चन में रेशियो कहीं भी गिवन नहीं है कि इन तीनों की रेशियो क्या है, तो 3 से हम लोग डिवाइड दे देंगे, इसका आंसर आ जाएगा 92063, 92063, 92064। आपने नेट प्रॉफिट लिखना है, नेट प्रॉफिट हर स्टेप के नंबर, जितने स्टेप सही लिखोगे उतने नंबर मिलेंगे। नेट प्रॉफिट लिख दिया, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लिख दिया आपने, सैलरी लिख दिया, कमीशन आपने लिख दिया, रिजर्व लिख दिया, डिविजिबल प्रॉफिट बैलेंसिंग फिगर आ गया। ऐसा सर्कल नहीं लगाना पेपर में। और ये हो गया क्लास पूरा का पूरा क्वेश्चन कंप्लीट। इसमें रेशियो के बारे में कुछ भी नहीं गिवन था, तो हमने इसमें रेशियो कैलकुलेट कर लिया, कितना क्लास 1 रेशियो 1 रेशियो 1 के हिसाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अली और बहादुर दो पार्टनर की रेशियो 70-30 है, 70% 30%, 70 by 100, 30 by 100, we can say 7 ratio 3, ठीक है, 7 ratio 3। Their respective capital as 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 at first of April 2021 stands. Ali का है क्लास कितना 25,000 और बहादुर का कितना है 20,000 है। The partners are allowed interest on capital 5%, interest on capital कितना है 5% है। Drawing of the partner during the year 31 March 2022 were 3500 and 2500 respectively. For the year ended before allowing interest on capital and annual salary of Bahadur तीन हज़ार, तीन हज़ार सैलरी है, 40,000, 10% of divisible profit transfer to general reserve. Prepare partners current account capital account. अब इन्होंने बोला है पार्टनर्स का करंट अकाउंट बनाओ और कैपिटल अकाउंट बनाओ, तो हम कैसे बनाएंगे, हमारी मजबूरी है। सबसे पहले हमें पार्टनर्स का अप्रोप्रिएशन, अच्छा इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का कैपिटल अकाउंट भी बना लेते हैं। हमें सबसे पहले पार्टनर्स का ना कैपिटल अकाउंट करंट अकाउंट बनाने से पहले अप्रोप्रिएशन हमें सबसे पहले बनाना पड़ेगा। तो यह कैपिटल जो दे रखी थी आपको वो भी लिख लो, इससे पिछला क्वेश्चन का है ये। बाई बैलेंस बी डी, ए की कितनी कैपिटल है 1 लाख, बी की कैपिटल है 2 लाख, सी की कितनी कैपिटल है 3 लाख, 1 लाख 2 लाख 3 लाख। यहाँ पे ड्राइंग्स तो इस क्वेश्चन में है ही नहीं। बाई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना है क्लास इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 5, 10 और 15, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है 5,000, 10,000 और 15,000, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो गया। नेक्स्ट है इसके बाद क्लास सैलरीज बी की 1,20,000 है, बाई सैलरीज 1,20,000, बाई कमीशन है 23,810। रिजर्व क्लास आता नहीं है, ध्यान रखना रिजर्व नहीं आएगा। डिविजिबल प्रॉफिट 92063, 92063 by divisible profits 92063, 92063, 92064। बस टोटलिंग कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। To balance CD, to balance CD. तो ये आ गया क्लास आपका एक लाख पाँच हज़ार, nine two zero six three, one nine seven zero six three, ये आएगा one nine seven zero six three, one nine seven zero six three. ये क्लास आएगा दो लाख दस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार, nine two zero six three, ये आएगा two two four zero six three, Two two four zero six three, two two four zero six three. इसका आएगा तीन लाख, ये आएगा पंद्रह हज़ार, तेईस आठ सौ दस, नाइन टू ज़ीरो सिक्स फोर, ये आएगा four three zero eight seven four, four three zero eight seven four, four three zero eight seven four. Done. इस तरीके से क्लास पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बनाना। अब अगले क्वेश्चन में आपको क्वेश्चन कह रहा है पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बनाओ और करंट अकाउंट दोनों बनाओ। तो भैया सबसे पहले आपको अप्रोप्रिएशन, अप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाना पड़ेगा, उसके बाद ही इसकी मदद से ही आप कैपिटल अकाउंट करंट अकाउंट बनाओगे। तो आपको ये तो बनाना ही पड़ेगा। तो अप्रोप्रिएशन अकाउंट बना लेते हैं हम लोग। डेबिट क्रेडिट, मैं थोड़ा फटाफट बना रहा हूँ तो आप इसको लिख लेना। फॉर्मेट एग्जामिनेशन में ज़रूरी है, आपको फॉर्मेट बनाना ही पड़ेगा। डेबिट पर्टिकुलर्स, ये हो गया आपका profit and loss appropriation account, ठीक है। ये हो गया class profit and loss appropriation account. अब हम बनाएंगे क्लास पार्टनर्स का capital account, partners capital account और करंट अकाउंट दोनों बनाएंगे। तो मैं एक ही पेज में बना लेता हूँ बिकॉज बहुत छोटा बनता है, इतना कुछ होता नहीं है। तो पर्टिकुलर्स, पार्टनर्स कौन कौन है, दो ही पार्टनर्स हैं, तो एक दो, यहाँ पर्टिकुलर्स एक और दो, अली और बहादुर दो ही पार्टनर्स हैं, अली और बहादुर। यहाँ पे छोटा सा बना लेते हैं कैपिटल अकाउंट, ठीक है, अली बहादुर, और ये बन गया क्लास पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। ये आ गया क्रेडिट, ये आ गया डेबिट, ये आ गया डेबिट, ये है partners current account, partners current account, Ali Bahadur, Ali Bahadur, Ali Bahadur, particulars, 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 ठीक है। चलो अब सबसे पहले हम लोग फिलिंग करते हैं इसमें। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट से पहले अप्रोप्रिएशन। अली बहादुर पार्टनर्स, इनकी रेशियो 70 37 रेशियो 3 है, इनकी कैपिटल है पच्चीस हज़ार बीस हज़ार और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पाँच परसेंट है, तो पच्चीस हज़ार बीस हज़ार है, तो to interest on capital, to interest on capital Ali और बहादुर पच्चीस हज़ार का पाँच परसेंट और बीस हज़ार का पाँच परसेंट, टोटल आएगा टू टू फाइव जीरो, ठीक है। ये हो गया interest on capital. Drawings of the partner जो है वो पैंतीस सौ और पच्चीस सौ ड्राइंग्स दे रखी है, लेकिन इस क्वेश्चन में कहीं भी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को नहीं बोला। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पाँच परसेंट बोला गया है, लेकिन इसमें ड्राइंग्स दे रखी है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कहीं बोला ही नहीं है। Profit before allowing interest on capital and annual salary to Bahadur, Bahadur को तीन हज़ार की सैलरी मिलेगी, प्रॉफिट चालीस हज़ार का है। बहादुर को तीन हज़ार की सैलरी मिलेगी, टू सैलरीज बहादुर तीन हज़ार पर एनम है, by profit and loss account, नेट प्रॉफिट कितना नेट प्रॉफिट है क्लास? चालीस हज़ार का। नेट प्रॉफिट आ गया चालीस हज़ार का, और जो सैलरी मिलती है बी को वो कितनी है? तीन हज़ार। बस, और तो कुछ है ही नहीं इस क्वेश्चन में, ना कोई कमीशन है, ना कोई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है, ना कोई जनरल रिजर्व है। अच्छा लिखा है ten percent divisible profit transfer to general reserve, तो हम प्रॉफिट निकाल लेते हैं कितना आएगा। तो ये फोर्टी थाउजेंड है, माइनस करेंगे बाईस पचास, माइनस करेंगे तीन हज़ार, three four seven five zero, तो उसका टेन परसेंट आएगा थ्री फोर सेवन फाइव। अगर आप कैलकुलेट कर लो, अली बहादुर पार्टनर से रेशियो सेवन सेवेंटी थर्टी है, इनकी कैपिटल है पच्चीस हज़ार और पच्चीस हज़ार का पाँच परसेंट निकाला आपने बारह सौ पचास, वन टू फाइव जीरो, और ड्राइंग्स ऑफ द पार्टनर दे रखा है, profit during the year profit दे रखा है ती-, चालीस हज़ार का, तीन हज़ार का क्लास आ, आपका सैलरीज आ गया, एनुअल सैलरी है ना, एनुअल सैलरी है तो मल्टीप्लाई नहीं करना आपने, और नेट प्रॉफिट है चालीस हज़ार, तो चालीस माइनस तीन minus double two five zero, three four seven five zero, to general reserve, to general reserve. अब आप ट्रांसफ़र करोगे चालीस हज़ार में से थ्री फोर सेवन फाइव माइनस करोगे थ्री थाउजेंड माइनस करोगे two two five zero, three one two seven five, to divisible profits, to divisible profits transfer to, अच्छा ये अब जो ये प्रॉफिट है ना कहाँ क्लास जाएगा, करंट अकाउंट में, transfer to current account of Ali और बहादुर, और इसका सेवेंटी परसेंट यानी कि two one eight, two one eight nine two minus three one two seven five, nine three eight three, ठीक है, नाइन थ्री एट थ्री, ये हो गया क्लास मैच, ये दोनों बराबर हो गया, nine three eight three plus two one eight nine two equal आ गया थ्री वन टू सेवन फाइव। अब इस चीज़ को हमें कहाँ भेजना है क्लास, करंट अकाउंट में। तो करंट अकाउंट का जो ओपनिंग बैलेंस है वो क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं है, तो इसको ब्लैंक ले लो। करंट अकाउंट को ओपनिंग बैलेंस दिया ही नहीं है। कैपिटल अकाउंट को ओपनिंग बैलेंस तुम्हें क्वेश्चन में दे रखा है बाय बैलेंस बी डी, कितना कितना दे रखा है, पच्चीस हज़ार और बीस हज़ार। कैपिटल अकाउंट को ओपनिंग बैलेंस गिवन है, इसकी टोटलिंग करो, यह हो गया पच्चीस हज़ार, ये हो गया बीस हज़ार, टोटल हो गया, ठीक है, ये हो गया पच्चीस हज़ार, ये हो गया बीस हज़ार, यहाँ पे आएगा पच्चीस हज़ार, यहाँ पे आएगा बीस हज़ार, लिखेंगे टू बैलेंस सी डी। तो जो फिक्स मेथड में कैपिटल अकाउंट बनता है इसमें कुछ नहीं आता, ओपनिंग वही क्लोजिंग। अब जो ओपनिंग बैलेंस इसका दिया हुआ नहीं है, लेकिन इंटरेस्ट ऑन कैपिटल था, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमेशा कैपिटल बैलेंस पे लगता है, बारह पचास और हज़ार। सैलरी बाई सैलरीज बहादुर की थी तीन हज़ार की, बाई डिविजिबल प्रॉफिट्स। तो आपको मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको इंटर फुल फ्लेज क्वेश्चन आएगा अप्रोप्रिएशन बनाने का। कितना कितना है, two one eight nine two, two one eight nine two, two one eight nine two, nine three eight three, nine three eight three, nine three eight three, ठीक है।
तो ये हो गया 1250 प्लस 21892, ये आ गया क्लास 23142, 23142, टोटल कर देंगे 23142, आएगा to balance CD, to balance CD. इसकी टोटलिंग है 3000 प्लस 1000, क्योंकि ओपनिंग कैपिटल तो है ही नहीं, 9383, आ गया 13383, 13383, 13383, ठीक है, ये आ गया क्लोजिंग बैलेंस। तो इस तरीके से पार्टनर्स का करंट अकाउंट और पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बन गया इजीली। Okay, now come to next, इसके बाद देखते हैं ये इस तरीके से अप्रोप्रिएशन कैपिटल अकाउंट बना लोगे। अच्छा, कभी कभार क्या रहता है कि क्वेश्चन में प्रॉफिट सफिशिएंट नहीं है, इफ प्रॉफिट्स आर इनसफिशिएंट, आपके पास प्रॉफिट सफिशिएंट है ही नहीं, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल सैलरी वो ज्यादा है, इन दैट केस, ठीक है, divide profits in their expense ratio. ध्यान से समझना क्लास, एक्सपेंस रेशियो किसे कहते हैं, एक्सपेंस रेशियो किसे कहते हैं, मेरी बात ध्यान से समझना। तीन पार्टनर्स हैं ए बी सी, इसको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलता है 10,000, इसको मिलता है 5,000, इसको मिलता है 5,000। इनकी रेशियो मान लो इक्वल है, इनकी रेशियो मान लो 3 2 2 है, इनकी रेशियो मान लो 4 3 3, कुछ ही मान लो। ये इनकी क्लास इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है। क्या है क्लास? Interest on capital. और कंपनी के पास जो नेट प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट जो कंपनी के पास है वो है मान लो, अम, 15,000 का। कंपनी के पास प्रॉफिट सिर्फ 15,000 का है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इतना है। क्वेश्चन में कहीं लिखा नहीं है कि interest on capital is a charge, interest on capital is allowed even in case of loss, ऐसा कुछ भी नहीं लिखा है। तो अगर क्वेश्चन में क्लास कहीं भी लिखा नहीं है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज होगा या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपको देना ही देना है, ऐसा नहीं लिखा हुआ है, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपको प्रॉफिट के अंदर से ही देना है, ऐसा एक्ट में लिखा है। प्रॉफिट 15,000 का है, इसको मिलाओ 10 5 15 5 20, 15 से 20 कैसे दे दोगे सर? 5 का लॉस दिखा देंगे, गलत हो जाएगा। ऐसा नहीं करना है, क्वेश्चन हाईली एंटिसिपेटेड है कि ये आना है। तो अब करोगे क्या, एक्सपेंस रेशियो कहते किसको? भाई तेरे को 10 मिल रहा है, तेरे को 5 मिल रहा है, तेरे को 5 मिल रहा है, अगर हम काट दूं तो तेरे को 2 रुपये मिलेगा, इसको 1 रुपये मिलेगा, इसको 1 रुपये मिलेगा, तो रेशियो क्या हो गया two by four, one by four, one by four. अब इसको 4 से डिवाइड दो, 15,000 को 4 से डिवाइड दो तो कितना क्लास बनेगा 3,750। तो इसको मिलेगा 3,750, इसको मिलेगा 3,750, इसको मिलेगा 7,500। तो इस तरीके से अगर आप इसको जोड़ोगे अब तो 15,000 ही बनेगा। अगर मान लो किसी को सैलरी भी मिलती तो सैलरी भी जोड़ते, जिसको मिलती उसमें जोड़ते, तीनों को मिलती तीनों में जोड़ते, जोड़ने के बाद एक रेशियो निकलता, उसको हम लोग क्या बोलेंगे क्लास? एक्सपेंस रेशियो। मेरे कहने का मतलब क्या है कि अगर तुम्हारे पास प्रॉफिट इनसफिशिएंट है, प्रॉफिट तुम्हारे पास सफिशिएंट नहीं है, तो तीनों पार्टनर को जो जो कुछ मिल रहा है उनको जोड़ के एक रेशियो निकालो क्लास, उसको क्या बोलते हैं? एक्सपेंस रेशियो। आई क्लास बात समझ? और प्रॉफिट को उसी में शेयर करना है।
नेक्स्ट आते हैं क्लास पास्ट एडजस्टमेंट पे। पास्ट एडजस्टमेंट मतलब पहले अगर आपने कोई मिस्टेक करी है, पहले अगर आपने कोई मिस्टेक करी है तो उस मिस्टेक को सुधारना है। आज इस चैप्टर को अच्छे से, अभी दो टॉपिक हमारा बचा हुआ है, पास्ट एडजस्टमेंट और गारंटी। मैं जनरल एंट्री बता दूंगा क्लास आपको। जैसे अगर मैं यहाँ की बात करूँ तो यहाँ पे जनरल एंट्री क्या होती है। सबसे पहले profit loss account debit to P and L appropriation account. By side की चीज़ें सिखाई रखी है, एंट्री कैसे बनाना है। Profit loss appropriation account debit to P and L, sorry net profit P and L account debit to P and L appropriation account. फिर P and L appropriation account debit to A to B being interest on capital provided, P and L appropriation account debit to B being salary provided, P and L appropriation account debit to general reserve being general reserve, being general reserve made, P and L appropriation account debit to A to B being divisible profit distributed between A R A and B. तो एंट्री तो तुम्हें इससे बनानी है, तुम्हें ये बनाना है, फिर इसको देख के एंट्री बनानी है। एग्जामिनेशन में खाली एंट्री अगर आ गया तो, तो इसे आप रफ में बनाओगे, फिर उसको देख देख के जो जर्नल है उसे आप बनाओगे, तो आपकी मर्जी है क्लास। अगर आप इसे याद करना चाहो तो बहुत मेहनत का काम है। तो मैं सजेशन दूंगा कि आप सीख लो कि लेजर से जर्नल कैसे बनाते हैं। मैंने हर चैप्टर में आपको ऐसे सिखाया, इवन डिसोल्यूशन के अंदर भी। चलो हाँ, पास्ट एडजस्टमेंट क्या है, तो हाँ मैं क्या करता क्लास, मैं अच्छे से तुमको ये करा दूंगा। इसके बाद एक घंटे का ब्रेक ले लेना, एक से दो घंटे का ब्रेक ले लो इसको पूरा सीखने के बाद। फिर मैं एक और वीडियो क्लास डालूंगा अगले चैप्टर की, गुडविल की, चेंज इन पीएसआर की, आपको वो भी करना है। डेली बेसिस पे क्लास अब काम करना है। अगर पूरे सिलेबस का रिवीजन करना चाहते हो, मैं ही सब कुछ कराऊंगा, तो मैं कुछ नहीं करना, बस चैनल पे आते रहना, क्योंकि क्लास नोटिफिकेशन कई बार आएगा नहीं। आप बेल आइकन दबा दो, अगर आ जाता है ठीक है, नहीं तो क्लास आपको देखना पड़ेगा। हर एक, एक घंटे में, दो दो घंटे में क्लास में तुम्हें कुछ ना कुछ सिखाऊंगा। और हर वीडियो के बाद क्लास आप एक दो घंटे का ब्रेक जरूर लो क्लास, क्योंकि फिर आप लंबे समय तक बैठ नहीं पाओगे, फिर रेस्ट जरूरी है। वीडियो पूरी देखो फिर रेस्ट लेना। पास्ट एडजस्टमेंट में दो तरह की गलती होती है क्लास। एक होता है एरर, आपने अकाउंट्स बनाते वक्त कुछ गलती कर दी, नौ परसेंट की जगह दस परसेंट दे दिया, दस की जगह बारह दे दिया, बारह की जगह पंद्रह दे दिया, इसको बोलते हैं क्लास क्या, एरर, कुछ की जगह कुछ। या फिर आप कुछ देना ही भूल गए, आप लिखना ही भूल गए, ओमिशन। आप सैलरी देना भूल गए, आप कमीशन देना भूल गए, आप इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज करना भूल गए, तो ओमिशन। तो एरर बहुत बड़ी गलती है। एरर में कुछ की जगह कुछ किया, तो जो भी तुमने रॉन्ग करा है, जो भी तुमने गलत किया है, तुम उसे रिवर्स कर दो। एरर के अंदर हमने जो भी मिस्टेक की, जो भी गलती की, उसको तुम रिवर्स कर दो। रिवर्स का मतलब क्या होता है क्लास यहाँ पे, साइड चेंज। रिवर्स का मतलब क्या है क्लास, साइड चेंज। और जो भी करेक्ट है, जो भी गलत है उसे रिवर्स कर दो, और जो भी करेक्ट है उसको प्रोवाइड कर दो। गलत को रिवर्स कर दो, प्रोवाइड कर दो, करेक्ट को प्रोवाइड मतलब सेम साइड, जिस साइड वो आना, आना चाहिए क्लास उसको उस साइड प्रोवाइड कर दो। जो भी गलत है हमें उसे रिवर्स करना है, और जो सही है हमें उसे क्या करना है क्लास, प्रोवाइड करना है। ओके, एरर में। अच्छा, ओमिशन में क्या है, ओमिशन में आप भूल गए है ना, तो जो भी करेक्ट है, गलती तो कुछ हुई नहीं है, उसको प्रोवाइड कर दो। प्रोवाइड मतलब सेम साइड, जिधर वो आता है उधर लिख दो, डेबिट आता है डेबिट लिख दो, क्रेडिट आता है क्रेडिट लिख दो। कई बार एक नंबर में क्वेश्चन ये भी आता है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कहाँ पे आता है, अप्रोप्रिएशन में डेबिट, कैपिटल में क्रेडिट, अप्रोप्रिएशन में डेबिट, कैपिटल में क्रेडिट। अगर ये फिक्स मेथड है तो अप्रोप्रिएशन में डेबिट और कैपिटल की जगह करंट में क्रेडिट, बिकॉज फिक्स मेथड में सारी चीजें कहाँ जाती हैं, करंट अकाउंट में।
अब ये एरर है तो जो गलत है उसे रिवर्स करो, सही को प्रोवाइड करो, भूल गए तो सही को प्रोवाइड कर दो। इसके लिए एक स्टेटमेंट ही बनता है, इसको बोलते हैं स्टेटमेंट शोइंग एडजस्टमेंट। अब ये बात क्लास में क्वेश्चन के थ्रू करते हैं कि किस किस तरीके से क्लास हमें करना है। ओके, तो यहाँ पे ए बी दो पार्टनर है, मैं काम करता हूँ, मैं यही बना लेता हूँ यहाँ पे स्टेटमेंट शोइंग एडजस्टमेंट। ध्यान समझना, तीन नंबर में क्वेश्चन आएगा ही आएगा ये। तो किस तरीके से बनाते हैं स्टेटमेंट शोइंग एडजस्टमेंट। लाइन थोड़ी टेढ़ी खींचे तो माफ़ कर देना, विदाउट स्केल से बना रहा हूँ। तो ये आएगा पर्टिकुलर्स, पर्टिकुलर्स ए और बी है, ये ए है, ये बी है और ये फर्म है। जब भी मैं यहाँ पे लिखूंगा फर्म, इसका मतलब P and L appropriation account. ये हो गया डेबिट, ये हो गया credit, P and L appropriation account, ये क्रेडिट है, ये डेबिट है, ये कैपिटल अकाउंट है, ठीक है। ए और बी का जो है ये कैपिटल अकाउंट है और जो फर्म है वो है P and L appropriation account, ठीक है। और आप सबको पता है कि जो भी चीज़ एप्रोप्रिएशन में डेबिट आता है वो कैपिटल में क्रेडिट आता है, और जो एप्रोप्रिएशन में क्रेडिट आता है वो कैपिटल में डेबिट आता है। आपको पता है, आपने कैपिटल अकाउंट अभी सीख लिया है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए बी पार्टनर्स इनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इक्वली है, देयर फिक्स कैपिटल, उनकी फिक्स कैपिटल कितनी है, चार लाख और छह लाख रेस्पेक्टिवली, चार और छह lakh. The partnership deed provide that interest on capital जो है वो सिक्स परसेंट पर एनम है for the year ended thirty first March two thousand sixteen. Profit for the firm distributed without providing interest on capital, ये ओमिशन है, ठीक है। तो आप इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को प्रोवाइड करोगे, लिखो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ओमिटेड, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ओमिटेड, आप भूल गए थे क्लास, ठीक है, नाउ प्रोवाइडेड, आप भूल गए थे, अब आप प्रोवाइड कर दो। ध्यान सुनो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल एप्रोप्रिएशन में किस साइड आता है सर, डेबिट साइड, तो डेबिट ही लिखेंगे। एप्रोप्रिएशन में डेबिट तो कैपिटल में किधर आएगा, क्रेडिट, क्रेडिट। चार लाख का छह परसेंट आएगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड, छह लाख का, छह लाख का जो छह परसेंट आएगा, छह लाख का जो छह परसेंट आएगा, आएगा थर्टी सिक्स थाउजेंड, तो कितना आएगा तीस, चालीस, पचास, साठ, साठ हजार का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो गया, जो आप भूल गए थे, डीड में लिखा था लेकिन आप भूल गए, आपने बिना इसको बांट दिया प्रॉफिट को, बिना आईओसी दिए, तो गलत किया आपने। अब आप टोटल करोगे, एक ही थी ना इसमें, एक चीज भूल गए थे आप, यानी कि ये क्या है क्लास आपका ओमिशन, आप भूल गए। साठ हजार यहाँ लिख दो, साठ हजार यहाँ लिख दो, जो बैलेंस बचेगा क्रेडिट साइड वो कितना बचेगा सिक्सटी थाउजेंड। ये क्रेडिट है तो इसमें क्या आएगा क्लास, डेबिट डेबिट, दोनों में डेबिट आएगा, और लिखोगे प्रॉफिट और loss to be share, profit और लॉस टू बी शेयर्ड। क्या रेशियो है क्लास इस क्वेश्चन में, इक्वली वन रेशियो वन, यानी कि थर्टी थाउजेंड। इसी तरीके से इसमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भूल गया, कल को एग्जामिनेशन में बोल दे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भूल गया, सैलरी भूल गया, कुछ भी भूल सकता है। जिधर आता है अप्रोप्रिएशन में उधर लिख दो, कैपिटल अकाउंट में पलट दो, और फिर लास्ट में टोटलिंग करके जो बैलेंस है उसको रेशियो में बांट दो। अगर ये क्रेडिट है तो ऑब्वियसली ये डेबिट डेबिट होगा, अगर ये डेबिट बचता बैलेंस तो ये क्रेडिट और क्रेडिट होता। तो अगर तुम देखोगे फिर सबकी टोटलिंग करनी है, ए की बड़ी साइड कौन सी है? ए की बड़ी साइड है डेबिट साइड, कितने से? 6000 से। फिर बी की टोटलिंग करोगे, ये है 30,000, ये 36,000। बी की कौन सी साइड बड़ी है? क्रेडिट साइड, कितने से? 6000 से। तो डेबिट और क्रेडिट, ध्यान समझना, डेबिट और क्रेडिट। तो एंट्री क्या होगी? कौन डेबिट है? ए डेबिट टू बी, और ये इसमें इनकी कैपिटल जो है वो कहीं लिखा नहीं है, हाँ, फिक्स कैपिटल लिखा हुआ है। तो एंट्री करोगे class A's current account debit to B's current account. आप एंट्री करोगे, वो था वर्किंग नोट, ये है main entry, A's current account debit. Current क्यों लिखा? क्योंकि फिक्स मेथड है। To B's current account being rectifying entry passed, being rectifying entry passed, क्या आपने रेक्टिफाइंग एंट्री पास कर दी? ये हो गया क्लास जर्नल, ठीक है। तो ये आपका मेन आंसर है जर्नल, और जो आपने स्टेटमेंट बनाया वो है आपका वर्किंग नोट। वर्किंग नोट ऊपर बनाओ चाहे नीचे बनाओ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वर्किंग नोट बना होना चाहिए, बस ये है, बना होना चाहिए। तो ये एक एंट्री आप करोगे और इसके बाद आपने जो ये वर्किंग नोट बनाना कंपलसरी है, ये आपको बनाना पड़ेगा। स्टेटमेंट शोइंग जो साइड बड़ी है वो कितने से बड़ी है, बैलेंस नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, जो बड़ी है वो कितने से बड़ी है, बस। ये क्रेडिट साइड बड़ी है तो क्रेडिट, वो डेबिट साइड बड़ा है तो डेबिट, और बैलेंसिंग फिगर इधर आता है 60,000, अगर वो क्रेडिट है तो यहाँ डेबिट डेबिट बांटना है, ओके। और एक क्वेश्चन है क्लास यहाँ पे, ये इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का है, क्योंकि इससे आपको दिक्कत आती है इसलिए मैंने क्वेश्चन ज़्यादा रखे हैं इसके। चेक करते हैं क्या है क्वेश्चन। <clears throat> राम मोहन सोहन तीन पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो है two by four, one by four, one by four. Ram withdraw करता है 3000 every month and Mohan withdraw 4000 every month. Interest on drawing जो है वो 6% पर एनम है, was charge whether the partnership deed was silent about interest on drawing. आपने चार्ज कर दिया जबकि डीड साइलेंट है, नहीं देना था भैया इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, तुमने दे दिया तो रिवर्स करना पड़ेगा, आपको एक एंट्री पास करनी है। बनाओ class statement showing adjustments, statement showing adjustments, reverse करते हैं। <clears throat> स्टेटमेंट शोइंग एडजस्टमेंट, यहाँ लिखेंगे पर्टिकुलर्स, ये है पर्टिकुलर्स, राम मोहन सोहन, लिखो राम मोहन सोहन और फर्म, राम मोहन सोहन और फर्म। ये है क्रेडिट, ये है डेबिट, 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 ठीक है। हम सबसे पहले क्या लेंगे, interest on drawing wrongly debited now reversed, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को आपने कैपिटल अकाउंट में डेबिट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, रिवर्स करेंगे। अब सारे बच्चे मुझे बताओ, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग अप्रोप्रिएशन में किधर आता है? सर क्रेडिट आता है। आप रिवर्स करोगे तो डेबिट लिखना पड़ेगा, क्योंकि आप रिवर्स कर रहे हो, आप प्रोवाइड नहीं कर रहे, आप रिवर्स कर रहे हो, गलत किया था। अगर ये डेबिट है तो यहाँ पे क्या आएगा, क्लास आएगा क्रेडिट क्रेडिट क्रेडिट। तो आप निकालो क्लास इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कितना बनेगा। राम विड्रॉ 3000 एवरी मंथ, ठीक है, और four, Mohan withdraw 4000 every month. अब इसमें कहीं भी लिखा नहीं है कि हर महीने की बिगिनिंग में निकालता है या मिडिल में निकालता है या एंड में निकालता है। ऐसे केस में हम मानेंगे क्लास हर महीने की मिडिल में निकाल रहा है। जब हमें कुछ नहीं पता तो हम मानते हैं हर महीने की मिडिल में। <clears throat> तो 3000 रुपये अगर हर महीने विड्रॉ करेगा, साल भर का 36,000 हो गया, 36,000 का 6% ये बनेगा क्लास 1080, राम का बनेगा <clears throat> 1080। मोहन विड्रॉ 4 था, अच्छा इंटरेस्ट ड्राइंग बस राम और मोहन दो का ही है, सोहन का नहीं है, ठीक है। मोहन हर महीने 4000 निकालता है, साल भर का बनेगा 48,000। तो इस 48,000 का आपको करना है 6%, 48,000 का कितना 6%, 2880, और 6 महीने का आपने निकालना है, बनेगा one double four zero, one double four zero, one zero eight zero आपने रिवर्स कर दिया और इसको जोड़ के आ गया 2520। बस और तो कुछ नहीं है इसमें। Interest on capital, interest on drawing को आपने रिवर्स कर दिया, डन। अब बस आपको एंट्री पास करनी है, टोटलिंग कर लो इसकी, 2520, 2520, इधर आएगा 2520, ये क्रेडिट आ गया। अगर ये क्रेडिट है तो यहाँ आएगा डेबिट डेबिट डेबिट, ये तीनों में बटेगा और इनकी जो रेशियो है वो 211 है। तो 2520 को 4 से डिवाइड दे दोगे, 2520 डिवाइड बाई 4, ये आएगा 630, 630, ये भी आएगा 630, ये क्रेडिट डेबिट डेबिट, और ये आपका आएगा 1260, ठीक है, ये आएगा 1260, 1260। अगर आप टोटलिंग करोगे इसकी क्लास तो ये आएगा 1260, ये आएगा 1080। बड़ी साइड कौन सी है क्लास? डेबिट 180, ये है 630, ये है 1440, 1440 माइनस 630, 630, ये आएगा 810 क्रेडिट और ये डेबिट आएगा 630, क्योंकि एक ही साइड है 630, ठीक है। तो अगर आप देखो डेबिट कौन कौन है क्लास यहाँ पे, ये भी डेबिट है। डेबिट कौन कौन है? सोहन और राम, और इनकी कैपिटल फिक्स नहीं है, इनकी कैपिटल का तो कुछ लिखा ही नहीं है, तो मतलब फ्लक्चुएटिंग कैपिटल है। तो आप एंट्री क्या पास करोगे, जो डेबिट है राम, आप लिखोगे Ram capital account debit, Ram capital account debit, और अगला कौन डेबिट है, Sohan capital account debit to Mohan capital account, Sohan capital account debit, Sohan capital account debit to Mohan capital account, ये आएगा 810। और दूसरा कितना क्लास आएगा ये 180 और 630, ठीक है, 180 और 630। नरेशन क्या लिखोगे क्लास?
Being adjustment entry passed, ये है क्लास आपका journal, being adjustment entry passed. आइए क्लास बात समझ। तो ये है आपका कंप्लीट पूरी तरीके से, इस तरीके से आपको बनाना होता है। चलो नेक्स्ट आते हैं क्लास क्वेश्चन पे। एक और क्वेश्चन है, ये वाला तो हमने बना लिया अच्छे से। एक और क्वेश्चन है फुल फ्लेज क्वेश्चन, इसको भी बनाते हैं। मीता और उषा, पास्ट ईयर क्वेश्चन है भी। मीता और उषा पार्टनर्स है, इनकी रेशियो है two ratio three. Their capital account as on first of April 2015 show a balance of 1,40,000 1,20,000, इनकी कैपिटल है। ड्राइंग दे रखी है मीता और उषा की कितनी, 32,000 और 24। इन्होंने कहीं भी नहीं लिखा डेट क्या है, विड्रॉ कब किया, तो हम मानेंगे 6 महीने का इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे। आगे लिखा है बोथ अमाउंट विड्रॉ दे रखा है, सॉरी पढ़ा नहीं मैंने, तो जनवरी फरवरी मार्च 3 महीने का क्लास इसमें इंटरेस्ट की कैलकुलेशन होगी। It was subsequently found that the following items been omitted while preparing the final accounts. आप कुछ भूल गए, ओमिशंस क्या क्या भूल गए, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भूल गए। तो अगर मैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालूं, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालूं, मीता और उषा दो ही पार्टनर है, तो ये बनेगा 8400 मीता का, मीता का 8400 है, उषा का 6% तो 7200, और जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है 6%, ये आएगा 32,000 का 6%। ये आप कैलकुलेट कर सकते हो रफली, इसको शो करने की जरूरत नहीं है। अगर आप दिखा देते हो तो भी ठीक है, नहीं दिखा देते तो भी ठीक है, बिकॉज ये सिंपल कैलकुलेशन है। 1920, 32,000 का 6%, 32,000 का 6% और 3 महीने का आपको निकालना है, ये बनेगा 480 इंटरेस्ट ड्राइंग। अगला है 24,000, 24,000 का 6% 1440 और 3 महीने का बनेगा 360। मीता को मिलता है कमीशन 8,000 फॉर द होल ईयर, पूरे साल का। Sure working clearly pass the entry. आपने क्या किया, इन तीनों चीज़ों को भूल गए, आप इन तीन चीज़ को भूल गए, ओमिट कर गए, तो भैया तीनों चीज़ों को प्रोवाइड कर दो, आप भूल गए थे दे दो, अब क्या दिक्कत है। तो बनाते हैं क्लास स्टेटमेंट शोइंग एडजस्टमेंट, यहाँ बनाते हैं अच्छे से स्टेटमेंट शोइंग एडजस्टमेंट। मीता और उषा दो पार्टनर्स हैं, तो यहाँ लिखो पर्टिकुलर्स, मीता, मीता का डेबिट क्रेडिट, उषा, उषा का डेबिट क्रेडिट, फर्म, फर्म का डेबिट क्रेडिट, क्रेडिट डेबिट ये आएगा फर्म, क्रेडिट डेबिट उषा आएगा मीता, ये आएगा पर्टिकुलर्स। ठीक है, ऊपर लिखेंगे, ये वर्किंग नोट है, ध्यान रखना, ये जो भी बना रहे हैं ये वर्किंग नोट है। आप मेन आंसर तो एंट्री है, आपको एक एंट्री पास करनी है। स्टेटमेंट शोइंग एडजस्टमेंट। अच्छा, अब आप क्या क्या भूल गए थे, सबसे पहले आप क्या करोगे, interest on capital provided. Interest on capital appropriation में डेबिट आता है तो यहाँ पे आएगा क्रेडिट, क्रेडिट। कितना कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है, 8472, 8400 और 7200 आएगा 15,600, 8400 72 15,600। अगला है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग किधर आता है क्लास, यहाँ पे क्रेडिट आता है, तो आप भूल गए थे, दे दो डेबिट डेबिट। कितना है 420 और 360, यही है four eight, sorry sorry four eighty three sixty eight forty, four eighty है, 480 360, तो कितना क्लास आएगा 840। ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी यहाँ तक? आपने ये दो चीजें और भी एक चीज क्लास भूल गए थे, क्या, कमीशन प्रोवाइडेड। आप जो जो चीज भूल गए थे सब यहाँ पे लिख देना। कमीशन किसको मिल रहा है, मीता को 8000 का, ये आएगा 8000, मीता में डाल दो क्रेडिट 8000। ठीक है, मीता में डाल दो क्रेडिट 8000। इसकी टोटलिंग करो, इसकी टोटलिंग, इसकी आप टोटलिंग करो, आई बात समझ? अब लिखते हैं इसको, ये आएगा 15,600, 23,600, 23,600 माइनस 840, 22760। ये क्रेडिट है तो यहाँ पे आएगा डेबिट डेबिट। हम लिखेंगे प्रॉफिट्स टू बी शेयर्ड, जो रेशियो इस क्वेश्चन में वो है two ratio three, two ratio three, profit और लॉस लिखोगे, प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट और loss to be shared, two ratio three इनकी रेशियो है, two ratio three, two by five, three by five, two two seven, ये आ गया क्लास क्रेडिट, तो यहाँ पे डेबिट डेबिट हो गया, इंटू टू बाई फाइव ये आएगा nine one zero four minus two two seven six zero, ये आएगा one three six five six. Done, सारी चीज़ें हो गई क्लास। अब टोटलिंग करो इसकी, ये हो गया four eighty nine one zero four, ये आएगा नाइन फाइव एट फोर, ये आएगा क्लास आठ आठ सोलह हज़ार चार सौ। बड़ी साइड कौन सी है क्लास, क्रेडिट, सोलह चार सौ में से घटा देंगे नाइन फाइव एट फोर, ये आएगा सिक्स एट वन सिक्स, यह है तीन सौ साठ, one three six five six, one four zero one six, सात हज़ार दो सौ। तो इसकी डेबिट साइड बड़ी है, कितनी क्लास बड़ी है डेबिट साइड, 6816। तो आप देखोगे डेबिट क्रेडिट बिल्कुल मैच हो रहा है, अगर ये मैच हो रहा है तो ही सही है, अदरवाइज गलत है। तो उषा आप लिखोगे जर्नल ऊपर, उषा टू मीता, उषा। अब इस क्वेश्चन में फिक्स कैपिटल तो लिखा नहीं है ना, फिक्स कैपिटल लिखा होता करंट लिखते, otherwise capital. Usha capital account debit to Meeta capital account, कितना कितना बैलेंस है, six eight one six, six eight one six, six eight one six, six eight one six. Narration क्या लिखोगे, बीइंग रेक्टिफाइंग एंट्री पास्ट। ये आपका मेन आंसर है। अगर आपने ये एंट्री लिखी है तो आपको फिर पूरे नंबर मिलेंगे। आई होप आपको समझ आ गया होगा। कम टू नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये हो गया क्लास आपका पास्ट एडजस्टमेंट। आप वीडियो पॉज करके नोट कर लेना जो भी आपको नोट करना हो। अब आते हैं guarantee of partners to a profit. Guarantee of profits के अंदर क्या किसी पार्टनर को लॉस को शेयर करने से रोका जा सकता है? <clears throat> तो आंसर इज यस। आपने क्लास पार्टनर्स को लॉस शेयरिंग से रोका जा सकता है। कोई पार्टनर अगर घाटे में जा रहा है, कोई पार्टनर चाहता है नहीं भी मैं घाटे में नहीं जाना चाहता, मुझे लॉस ना हो, तो आप उसे गारंटी दे सकते हो। तो अब गारंटी ऑफ प्रॉफिट का मतलब कि किसी पार्टनर को गारंटी दी जा रही है, एक से ज्यादा पार्टनर को भी दी जा सकती है। सवाल यह है कौन गारंटी दे रहा है, तो जो रिमेनिंग पार्टनर्स बचे हैं, रिमेनिंग पार्टनर्स वो एक पार्टनर को गारंटी दे रहे हैं, जो रिमेनिंग पार्टनर है वो गारंटी दे रहे हैं। किस रेशियो में, अगर कुछ कम पड़ता है किस रेशियो में क्लास, अगर क्वेश्चन कोई रेशियो स्पेसिफाई करता है तो उस रेशियो में। कोई पार्टनर कहता है मैं अकेले गारंटी दे रहा हूं तो भैया वो अकेले दे सकता है, लेकिन अगर रेशियो स्पेसिफाई नहीं है तो ये चीज क्लास उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में होगा। यानी कि अगर कुछ कम पड़ता है, मान लो इसे गारंटी मिली है कि इसको हर साल पचास मिलेगा, मिल रहा है चालीस, तो जो कम पड़ रहा है वो कितना है दस हजार। जो ये कम पड़ रहा है उसको हम लोग बोलते हैं डेफिशिएंसी। तो जो कम पड़ रहा है वो कितना है दस हजार रुपए, जो डेफिशिएंसी वो कितने का है दस हजार रुपए का। तो इस डेफिशिएंसी को कौन झेलेगा, रिमेनिंग पार्टनर झेलेंगे। किस रेशियो में, अपनी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में। तो जो भी डेफिशिएंसी है, जो भी कम पड़ रहा है यहाँ पे, वो रिमेनिंग पार्टनर झेलेंगे अपनी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में, अपनी पीएसआर के अंदर, इक्वल नहीं, न्यू रेशियो में नहीं, अपनी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में झेलेंगे इसको, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखना। और देखो जिसको गारंटी मिली है उसका बैलेंस क्रेडिट होता है, टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। जिसने गारंटी दी है क्लास उसका डेबिट। तो आप ध्यान रखना जिस पार्टनर ने गारंटी दी है उसका कैपिटल अकाउंट कम हो जाएगा माइनस, जिसको दी है उसका प्लस हो जाएगा प्लस। तो एंट्री होती है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डेबिट, जिसने गारंटी दी है टू, जिसको गारंटी दी है, ठीक है। ए ने बी को दिया तो बी का नीचे आ जाएगा प्लस, ए का ऊपर आ जाएगा माइनस, ए की जेब से निकलेगा बी की जेब में जाएगा। अब इस चीज को देखने के लिए क्वेश्चन करते हैं। और गारंटी ऑफ प्रॉफिट का जो काम होता है वो लास्ट में होता है। आईओसी, सैलरी, कमीशन सब कुछ आप अच्छे से करोगे, लेकिन लास्ट में जब प्रॉफिट का बंटवारा होता है, लास्ट में जब प्रॉफिट का बंटवारा होता है तब जाके गारंटी काम आता है। एक्स वाई जेड पार्टनर्स हैं क्लास, एक अक्टूबर दो हज़ार किसको? To share profit in the ratio of four three three, four by ten, three by ten, three by ten. X ने पर्सनली गारंटी दी है जेड को, तो एक्स अकेला झेलेगा कोई कमी पड़ी तो। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल टेन परसेंट है, would not be less than eighty thousand in a year. भाई साल भर का अस्सी हजार, भाई बिजनेस किया था अक्टूबर में, दो से डिवाइड दे दो, यानी कि इंटरेस्ट जो, जो उसको गारंटी मिली है वो चालीस हजार की मिली है। कैपिटल है तीन लाख, दो लाख, डेढ़ लाख, भाई साल भर का अस्सी मिलेगा ना। बिजनेस ही छह महीने बाद चालू किया अक्टूबर में, तो साल भर थोड़ी हुआ, आप काम ही छह महीने करोगे, छह महीने का कितना बनेगा चालीस, और प्रॉफिट दे रखा है एक लाख साठ हजार, आपको अप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाना है। तो ये रहा क्रेडिट, ये रहा डेबिट, बना लेते हैं profit and loss appropriation account, profit and loss appropriation account, और इस तरीके से बना लेते हैं profit and loss appropriation account. Particulars, आप देखना गारंटी का काम हम कहाँ पे करते हैं। पर्टिकुलर्स, ये हो गया अमाउंट। सबसे पहले बाई पी एंड एल अकाउंट, ये आ गया नेट प्रॉफिट। कितना नेट प्रॉफिट है? एक लाख साठ हजार का। हर एक स्टेप, जो कमजोर बच्चे ना वो कोशिश करो कि ज्यादा से ज्यादा स्टेप्स तुम्हारे सही हो, जितने स्टेप करेक्ट होंगे उतने आपको नंबर मिलेंगे। और यहाँ पे क्लास आएगा टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, कितना कितना है class? Ten percent interest on capital, और तीन लाख का टेन परसेंट, तीन लाख का टेन परसेंट तीस हजार, दो लाख का टेन परसेंट बीस हजार, डेढ़ लाख का टेन परसेंट पंद्रह हजार, तीस चालीस पचास साठ, सिक्सटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। कैपिटल कंट्रीब्यूशन हो गया क्लास, प्रॉफिट जो दे रखा है एक लाख साठ हजार का हो गया, बस और तो कुछ है ही नहीं, खत्म। एक लाख साठ हजार का दे रखा है आपको net profit. Interest on capital sixty five thousand है, interest on capital ten percent sixty five thousand है, तो नाइन्टी फाइव थाउजेंड आएगा आंसर। सिक्सटी फाइव घटा दोगे तो नाइन्टी फाइव थाउजेंड का डिविजिबल प्रॉफिट है। अब इस, अभी तक हमने गारंटी का कोई काम नहीं किया, देख रहे हो, अभी तक हमने गारंटी का कुछ भी नहीं करा, सब कुछ नॉर्मल जैसे करना था वैसे ही। अब यहाँ पे आएगा two divisible profits, two divisible profits transfer to capital account of X, Y और जेड, ठीक है। तो ये नाइन्टी फाइव थाउजेंड को अगर मैं बांटूंगा तो आएगा अट्ठाईस पाँच सौ, जो वाई को मिलेगा वो भी अट्ठाईस पाँच सौ मिलेगा, इसको मिलेगा thirty eight thousand, four three thirty eight thousand, ठीक है। एक्स ने गारंटी दी है जेड को कि भैया तुम्हें कम से कम चालीस हजार का मुनाफा होगा। मुनाफा हुआ कितने का है क्लास? अट्ठाईस हजार पाँच सौ का। तो चालीस हजार की गारंटी दी थी, मुनाफा अट्ठाईस पाँच सौ, तो ग्यारह पाँच सौ की डेफिशिएंसी हो गई, ग्यारह हजार पाँच सौ की डेफिशिएंसी। ध्यान समझना। अच्छा एक चीज और, हाँ एक चीज क्लास और आपने ध्यान रखना है, यहाँ पे जब बिजनेस ही एक अक्टूबर को चालू किया है तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी फिर आपने छह महीने का लगाना पड़ेगा, अदरवाइज मिस्टेक हो जाएगा। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी छह महीने लगाना है, तो तीन लाख, ये हो गया तीन लाख, तीन लाख का दस परसेंट तीस हजार, तो छह महीने का बनेगा पंद्रह हजार।
तो दो लाख का दस परसेंट बीस हज़ार, छः महीने का बनेगा दस हज़ार। डेढ़ लाख का दस परसेंट पंद्रह हज़ार, छः महीने का बनेगा सात पाँच सौ। इसलिए क्लास ये बात ध्यान रखना, नहीं तो सारा क्वेश्चन हो जाएगा फिर बाद में गलती। तो ये बत्तीस पाँच सौ बन जाएगा, तीन लाख प्लस दो लाख डेढ़ लाख, इसका दस परसेंट ये आएगा बत्तीस पाँच सौ। अब माइनस कर दोगे एक लाख साठ हज़ार में से एक सत्ताईस पाँच सौ, थोड़ा चेंज करो फिगर को, एक सत्ताईस पाँच सौ, one lakh twenty seven thousand five hundred, ये आएगा one lakh twenty seven thousand five hundred. अगर हम इसको डिवाइड दे देते हैं टेन से इंटू थ्री से, ये आएगा अड़तीस दो सौ पचास, ये भी आएगा अड़तीस दो सौ पचास, और ये आएगा एक लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ, इक्यावन हज़ार। ठीक है, मैं जोड़ के देखता हूँ तीनों सही है कि नहीं है। ठीक है, एक सत्ताईस पाँच सौ। अब एक्स ने गारंटी दी थी कि कोई भी कमी, तो यार गारंटी मिली थी चालीस हज़ार की, है ना भाई, साल का अस्सी था ना, तो गारंटी मिली थी चालीस हज़ार की, मिला सिर्फ अड़तीस दो सौ पचास। तो अड़तीस दो सौ पचास माइनस चालीस हज़ार, सत्रह सौ पचास, one seven five zero deficiency है, ऐड कर दो इसमें वन सेवन फाइव जीरो, इससे घटा दो वन सेवन फाइव जीरो, तो जो एक्स का बचेगा अमाउंट इक्यावन हज़ार minus one seven five zero, four nine two five zero, X का बनेगा four nine two five zero, Y का बनेगा अड़तीस दो सौ पचास, वाई में कोई चेंज नहीं है, इधर नहीं लिख रहा मैं, यहाँ जगह का मैं इसी को लिख रहा हूँ मैं, यहाँ पे जगह नहीं है इसलिए। और जेड को कितना मिलना था, चालीस मिलना था, जेड को मिल गया चालीस हज़ार, जेड भी खुश और एक्स का कम हो गया। इसकी एंट्री क्या होगी, माइनस किसमें से क्या एक्स ने, तो X capital account debit to Z capital account seventeen fifty seventeen fifty, X से हटाओ जेड में दे दो, X capital account debit to Z capital account seventeen fifty seventeen fifty, और ये क्लास हो गया बिल्कुल पूरी तरीके से मैच। समझे बातों कैसे करना है class. Now come to next question, ये भी बहुत प्यारा क्वेश्चन है, यहाँ पे भी आपको अप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाना है, फटाफट बनाओ फॉर्मेट। गारंटी ऑफ प्रॉफिट का लास्ट क्वेश्चन है, अच्छे से इसको बना लेते हैं। Penal appropriation account, profit and loss appropriation account, और इसमें गारंटी का काम है, समझना क्लास क्या है इसके अंदर। ये भी पास्ट ईयर क्वेश्चन है, समझ लो आ चुका है एग्जामिनेशन में, तो इसकी रेलेवेंस थोड़ी बढ़ जाती है क्योंकि ये आ चुका है एग्जामिनेशन में। आपको प्रैक्टिस जरूर करनी है, थोड़ा पैटर्न चेंज करके, नंबर चेंज करके मे बी इस बार भी क्वेश्चन दे दे। Particulars, amount, debit, particulars, profit and loss appropriation account. ठीक है, सबसे पहले हम इसमें लिखेंगे बाई प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट यानी कि नेट प्रॉफिट, ठीक है। और इस क्वेश्चन में कह रहा है असगर चमन ढोलू तीन पार्टनर, इनकी कैपिटल दे रखी है छह लाख, पांच लाख, चार लाख, और दे प्रॉफिट, इनकी प्रॉफिट शेयर रेशियो फोर टू थ्री, तो four by nine, three, two by nine, three by nine. Partners को एंटाइटल्ड इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आठ परसेंट है, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आठ परसेंट है, तो लिखो to interest on capital, to interest on capital Asghar, Chaman और ढोलू, तो आठ परसेंट है, छह लाख का आठ परसेंट फोर्टी एट थाउजेंड, पाँच लाख का आठ परसेंट चालीस हज़ार और चार लाख का आठ परसेंट थर्टी टू थाउजेंड, तो ये बनेगा चालीस चालीस अस्सी और चालीस एक लाख, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। ये बन गया क्लास आपका क्या, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। इसके बाद है टू सैलरीज, सैलरी मिलती है क्लास पार्टनर्स को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आठ परसेंट मिलता है। सैलरी चमन ढोलू को सात हजार पर मंथ, चमन को और ढोलू को मिलता है बस ना, सैलरी टू चमन और ढोलू सात हजार पर मंथ और दस हजार पर क्वार्टर, तो ये हो गया एट्टी फोर थाउजेंड, वो हो गया फोर्टी थाउजेंड, एट्टी फोर और फोर्टी। चमन ढोलू इसको मिलेगा एट्टी फोर थाउजेंड, इसको मिलेगा फोर्टी, तो ये आ गया वन लाख ट्वेंटी फोर थाउजेंड, ठीक है। और ढोलू शेयर ऑफ प्रॉफिट, इसकी बात करेंगे क्लास, सबसे पहले आप इसकी टोटलिंग कर लो, और तो कुछ है ही नहीं इस क्वेश्चन में, खत्म हो गया यहीं पे, इसकी टोटलिंग कर लो। कितना नेट प्रॉफिट दे रखा है आपको, लास्ट में दे रखा, दे रखा होगा four lakh twenty four thousand. The profit for the year end thirty first March twenty twenty two amounts to four lakh twenty four thousand. तो लिख दो यहाँ पे four lakh twenty four thousand, four lakh twenty four thousand, four lakh twenty four thousand, four lakh twenty four thousand. Minus करते हैं इसमें सारी चीज़ें, फोर ट्वेंटी फोर में से four lakh twenty four thousand minus one twenty four minus one twenty, it's one eighty. और इसको हम लोग लिखते हैं to divisible profits transfer to capital account of Asghar, Chaman और ढोलू। तो एक लाख अस्सी हज़ार है और इनकी रेशियो है चार तीन सात दो नौ, four by nine, three by nine, two by nine. तो एक लाख अस्सी हज़ार है, नौ से डिवाइड दोगे बीस, बीस इंटू चार अस्सी हज़ार, बीस इंटू तीन साठ हज़ार, फोर टू, अच्छा टू थ्री है, बीस इंटू दो चालीस हज़ार और बीस इंटू तीन साठ हज़ार। ये हो गया। हमने प्रॉफिट का पूरी तरह से, हमने पूरा क्वेश्चन ही कर लिया देखा जाए तो, बस गारंटी का काम छोड़ दिया। अब हम गारंटी का काम करेंगे, लेकिन क्वेश्चन आगे पढ़ते हैं। ढोलू का जो प्रॉफिट है excluding interest in capital but including salary, तो ढोलू का जो प्रॉफिट है अभी कितना दिख रहा है क्लास, साठ हजार। ढोलू का प्रॉफिट कितना है क्लास, साठ हजार।
और ये साठ हज़ार सब कुछ हटा कर है। अगर आप यहाँ पे देखोगे ना, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हटा दिया, सैलरी हटा दिया, दोनों को माइनस कर दिया 424 में से, इन दोनों को हटा दिया, excluding interest on capital, excluding salary 180 है। ढोलू का जो प्रॉफिट है एक्सक्लूडिंग, हर दिन दोनों चीजों को एक्सक्लूड करने के बाद है। लेकिन क्वेश्चन कहता है इंक्लूडिंग, क्या इंक्लूडिंग क्लास? इंक्लूडिंग सैलरी। आप देखो सैलरी कितनी है ढोलू की, चालीस हजार। तो जैसे ही मैं सैलरी ऐड करूंगा चालीस हजार इंक्लूडिंग सैलरी, क्वेश्चन कह रहा है सैलरी को ऐड कर दो, इस गारंटीड मिनिमम एक लाख दस हजार। तो भैया सैलरी को जोड़ने के बाद, मतलब ढोलू के प्रॉफिट में अगर मैं सैलरी जोड़ दूं तो कम से कम उसको एक लाख मिलना चाहिए, एक लाख दस हजार मिलना चाहिए, बट ये एक लाख ही मिल रहा है उसको, इसका मतलब दस हजार की कमी है। तो ये आ गया डेफिशिएंसी। इसको क्या बोलते हैं? डेफिशिएंसी। बोला था कि सैलरी को अगर जोड़ देंगे उसकी कैपिटल में तो एक लाख दस हजार होना चाहिए, बट हो कितना रहा है क्लास? एक लाख। तो यहाँ पे डेफिशिएंसी जो है माइनस कर दो, तो डेफिशिएंसी जो आएगा क्लास वो कितना आएगा? टेन थाउजेंड। तो डेफिशिएंसी will be ten thousand, दस हज़ार की डेफिशिएंसी है। तो दस हज़ार आप यहाँ से, किसने गारंटी दी थी? गारंटी दी किसने थी? Any deficiency arising on that account, कोई भी डेफिशिएंसी अगर होगी तो वो असगर खुद बियर करेगा, ऐसा क्वेश्चन कहता है। तो असगर से घटा दो दस हज़ार, असगर का सत्तर हज़ार हो गया, ढोलू का तो है ही चालीस हज़ार, चमन का ढोलू में जोड़ दो, तो एंट्री क्या होगी? ए टू डी। अभी भी टोटलिंग उतनी है एक अस्सी, इसको कम मिल गया, इसको दस ज़्यादा मिल गया, क्यों? उसने इसे गारंटी दी थी तो वो झेलेगा इस चीज़ को। अच्छा कई बार क्या होता है, यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट लिखा है ना, क्वेश्चन कहता है इस जो नेट प्रॉफिट है आफ्टर सैलरी, सैलरी जोड़ देना। आफ्टर सैलरी क्यों? सैलरी के बाद है ये, सैलरी यहाँ पे हमें घटाना है, इन्होंने खुद घटा के दे रखा है, तो आप यहाँ सैलरी ऐड कर देना, फिर सैलरी यहाँ लिखना। कई बार ऐसा क्वेश्चन भी आ जाता है। खैर यहीं पे एक काम है गारंटी का, अगर ये साठ की जगह अस्सी होता फिर हम कुछ नहीं करते, क्यों? क्योंकि इस अस्सी में आप सैलरी जोड़ते साठ तो आठ से चौदह, एक लाख चालीस हज़ार हो जाता, तो हमें कुछ भी नहीं करना। यहाँ पे साठ है और साठ में जोड़ेंगे चालीस तो एक लाख बन रहा है, गारंटी मिली एक दस की, दस की डेफिशिएंसी। किसी पार्टनर को अगर ज़्यादा मिल रहा है उसके मिनिमम अमाउंट से फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, कम मिल रहा होता है तो गारंटी का काम करते हैं, ज़्यादा मिल रहा है तो फिर कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, बस खत्म। पूरी तरीके से क्लास देखो, आज ही आप लोग क्लास पेपर दे के आए हो, I know, और मैंने आज ही पूरा का पूरा अच्छे से चैप्टर कंप्लीट रिवीजन कराया। उम्मीद है क्लास कंप्लीट चैप्टर रिवीजन में टाइम लगा, लंबा वीडियो था क्योंकि चैप्टर ही बड़ा है, आगे के चैप्टर इतने बड़े नहीं हैं, लेकिन तुम्हें समझ अगर आया तो वीडियो प्लीज़ शेयर करना, लाइक करना।